लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें जया झौछ्छ्टरा में injured क्यूमें, कुछ्छ्छ्टाति अल्टर कार्च भीनियंत्व AB 그거 दोतो인स आइकन के लिए अल्टरा चैनल्स क्लिए भीन में हैं वुआ कैसा प्रूल्टरा चैनल्स के लिए इनी ट् Home लेले लेले आसमा में तू है नाजुक सी कलियों में तू है धर्ती की हल चल में तू है जीमन के हर पल में तू है ए इश्वर तू जाने यहां क्या है किस आशिक पर ये इश्वर तु जाने यहां क्या है किसका शिक्र तू है मन की शक्ति आशा है सब्धी तू ही सब्का साथी दे तू है मन की शक्ति आशा है सब्धी तू ही सब्का साथी दे सूरज की गर्मी में तू है हवाओं की दर्मी में तू है बहते हुए जर्नों में तू है पंची की उडानों में तू है हाँ सब धूढ़ते हैं यहां अपना अपना शिक्र ये इश्वर तू जाने यहां क्या है किसका शिक्र ये इश्वर तू है सब की राहों का सच्चा शिक्र जीजी बिल्डर जो सुवदाय देता है वो मुंबई का कोई और बिल्डर नहीं दे सकता आप लोग तो पार्की हो हर चीज परक सकते हो अब आप खुद ही देख लीजिए आपका इन्वेस्टमेंट एक दम सही जगा लगा है आपका लगा हुआ खरा पैसा कल आपको खरा सोना देगा खरा सोना मिलेगा अगर कल ये राज्य की सरकार बचेगी पॉलिटिकल सिचुएशन डामा डोल है वहां विदान सभा में सरकार गिरी और यहां प्रॉपर्टी के बाउ जीजी साब जो ब्याज देते हैं मार्केट में कोई और नहीं देता है और ये जीजी बहुत हुची चीज है छे साल पहले इनका किसी ने नाम भी नहीं सुना था आज शेहर का टॉप बिल्डर है आगए जीजी साब पोलेटिकल प्रैसे चल रही है सरकार कभी भी गिर सकती है कल सीएम गिरा और उसके साथ प्रॉपटी के भाव ना CM गिरेगा और ना प्रॉपटी के भाव लुड़केंगे मेरा ओफर अब भी ओपन है आप लोगं को पैसे वापस दिये देता हूँ लेकिन एक बात सुन लो आज के बाद हम आपसे फिर से कभी पैसा नहीं लेंगे जी जी साहब आप नाराज हो रहे हैं सीधी बात है यहां मुझ फुला लो यहां सलो दोनों काम एक साथ नहीं हो सकते लेकिन जी जी आप इंवेस्टर्स का भी तो कुछ सोचो पहली बात यह सरकार ने गिरेगी और दूसरी यहां तो मेरे साथ आसमान में उड़ो यहां पर नीचे चीटी और कीडों की तरह रेंगते रहो अम्रुत पाटल अम्रुत पाटल वा यह अच्छा है सारे संशाइन चमकिले मिनिस्ट्री आपके खाते में और मैं मेरे कार्य करता हूं को मंदिर की सीड़ियों पे जाके बिठा हूं स्वारी जैन पाटिल मैं तुम्हें लेबर पानी उससे क्या होने वाला है सियम साब क्रुशी आपका स्वास्थ्य आपका ट्रांस्पोर्ट आपका कपड़ा भी आपका और मैं क्या धोबी का गदा हूं बच्पना छोड़ो पाटिल तुम जितना पचा सकते हो उसे ज्यादा मैं तुम्हें दे रहा हूं देखिए सियम साथ हमें रूरल डेवलेप्मेंट मिनिस्ट्री नहीं तो ये सरकार नहीं वाँ वाँ पाटिल वाँ मोल भाव करना सीख गयो तुम गुड लेकिन एक बात याद रखना आने वाले दो साल में तुम्हारी एक भी और डिमांड नहीं होनी चाहिए और अगर ये शर्त मन्जूर है तो सरकार मुबारक हो अब को भी अमरत पाटल अमरत पाटल शांत हो जाएए शांत हो जाएए देखिए हम सिर्व इतना ही कहना चाहते हैं कि राज्य के विकास के लिए और जनता की खुशाली के लिए हमारी पार्टी इस सरकार को समर्थन देगी लेकिन इलेक्शन में तो आप रूलिंग पार्टी के खिलाफ थे क्या ये लोगों के साथ धोका नहीं है नहीं नहीं राजनीती में धोका नहीं सिर्फ वैसले होते हैं सर क्या ये सच है कि आपको लैंड और रूरल डेवलाप्मेंट मिनिस्ट्री दी जा रही है इसलिए आप ये कि देखिये किसे क्या मिलता है ये तो मुकदर की बात कहीं दिन है तो कहीं रात है आज राज भावन में आयूजित्स नमारव में श्री अमरित पाटल ने नए लैंड और रूरल डेवलाप्मेंट मिनेस्टर पत कीशपत लिई मैं अमरूत पाटिल सत्य और निश्ठा के साथ चीफ मिनिस्टर बाबा राव भोसले के साथ चली चार घंटे के लिए तो मितना क्यू मुस्कुरा रहे हो मेरी ताज महल सिंदगी भी क्या हसी जुआ है एक पता भागाता अपने इंवेस्टरों के सामने के सरकार नहीं गिरेगी और नहीं गिरी अपना अमरूत पाटिल तुर्रम खाऊं गया रूरल डेविलप्रेंट मिनिस्टर बन गया तो बदा है दी वो तो उसे मिलकर दूंगा चार सो साल पहले ये मुंबई समीन के साथ छोटे टुकड़े थे आइलिंड्स जहां कुछ मचवारे रहते थे जिसे पोचगीज ने अंग्रेजों को दहेज में दिया किसने सोचा तक है यहां इतना बड़ा शहर बनेगा जहां अर्बों घर्बों का दंदा चलेगा सोचो इतना बड़ा शहर बसाने का सपना किसने देखने की हिम्मत की होगी शहर बसाने का सपना कोई एक आदमी थोड़ी देखता है जी जी सपना सिर्फ एक आदमी देखता है, नताशा सपने संगत में नहीं देखे जाते कल रात मैंने भी एक सपना देखा बेटरू में चलो, सुनाती हूँ नताशा, जब मैं सोचता हूँ तो मुझे सोचने दो शहर, मानना पड़ेगा जीजी, अभी तक शहर बनाने का सपना लेके गूम रहे हो तुम जीजी, आजारो एकर जमीन चाहिए और ये पूरा इला का आदिवासियों का है आदिवासियों की जमीन खरिदना असान नहीं है, पचास कानून है, सो अधकंड है और तुम कॉलनी बनाने की बात नहीं कर रहे हो, एक शहर बनाने की बात कर रहे हो शहर बनाना है ने, रास्तिय, आस्पताल, स्कूल, कॉल्ल, मॉल्टि प्लेक्स, बिसने सेंटर, अम्यूजमेंट पार्क्स, होटेल, क्लब्स हाँ, मैं एक शहर की बात कर रहा हूँ कभी लास वेकस गये हो? वो तो तुम जैसे खिलाडियों की जगे है तुम ले जाओगे तु जाओ लास वेकस कुछ नहीं था वहाँ, सिर्फ रेगिस्तान ताजमेल देखने इतने लोग साल भर में नहीं आते जितने लोग महारोज जुवा खिलने जाते क्यों, क्योंके सिर्फ एक आदमी ने रेगिस्तान में शहर बसाने का सत्ना देखा था सोचे बडल सब, हमारा अपना शहर, जहां हर चीज पर हमारी मुनापली होगी सेक्योरिटी, बिजली, पानी, बिजनिस, ट्रांसपोर्ट, हर चीज और अगर कसीनोस की परमेशन मिल गई, तो सोचे के क्या हो सकता है 80 करोड का इंवेस्मेंट है, और ये 30 से 50 हजार करोड का बिजनिस बन सकता है सोचना बहुत आसान है जीजी पाटल साब, इलाका आपका सरकार आपकी है पाइनसर तेयार है, फिर प्रॉब्लम क्या है आपका जो हिस्सा होगा पहले ही तेकर लेंगे दखो, उसमें ऐसा है ना भाई उनको खुदा मिले जिनको है खुदा की तलाश मुझको अपना हिस्सा मिले, बस बात खालास मुकादम जी साब जी जी यह मुकादम है, यह मेरा यहां का सारा काम का से मलता है जी जी साब को पूरा सोनगड का इलाका दिखाओ जी साब जी जी खुआप बहुत अच्छा है पहली बार कोई मिला जो खुली आँखों से खुआप देखता है लेकिन खुआप पुरा होने तक आँखे खुली रखना है खुली रहेंगे बाटिल साब बाटिल साब गुड नाइट अच्छा मुकादम यह बताओ यह आदिवासी लोग करते खें साब जी अब तो थोड़ी बहुत खेती कर लेते हैं पहले तो यह हर साल अकाल पड़ता था हर तरफ तो यहां सुका है अब तक एक हरा पेड़नी नजर आया कोई ऐसी जगा दिखाओ जा हरियाली हो पानी हो यह इलाख्या नहीं चलेगा हाँ अरे यह एरिया तो पूरा सुका है बिलकुल पानी नहीं तुम पूरप्ति ओर जाओ वहाँ पानी है सुना है कोई गुरू ने वहाँ वाटर हर्वेस्टिंग किया है और वहाँ एक बड़ी सी जील भी बन गई है वो क्या है वो ? वो तो सब रिशीवन आश्रम है आश्रम ? यह तो जन्नत है पताया बादशा जांगीर ने कश्मीर को जन्नत क्यों कहा क्योंकि उसने यह जगा नहीं देखी थी साबजी यह बादशा जांगीर कौन है दुनिया का सबसे बड़ा विल्डर शाहजान जिसने ताज मेल बनाया उसका पाप पाप रहे चलब आप वहाँ चलते हैं प्रणाम स्वामी जी शुभम आश्रम में वहान प्रवेश वर्जीत है अच्छा अच्छा साब जी यहां से पैदा चलना पड़ेगा साब जी इसी रिशी वेदानात ने कुछ पचास साल पहले यह आश्रम शुरू किया था वो हो तो उनी से मिल लेते हैं नहीं साब जी वो तो पाच्छा साल पहले घुजर गया इनका दवाईयों का धंदा है धंदा नहीं है साब यह आयरवेद की दवाईयां उसी रिशी के जमाने से लोगों को मुफ्त में दे रहे हैं अब एक नया गुरू है जो आश्रम चलाता है इनकी दवाईयां बहुत असरदार है साब कुछ साल पहले इस गुरू ने यहां पर एक अनाधाशाम भी खोला है बच्चों को पालता है मुफ्त में देवाईयां देता है उसकी आंदनी क्या है मेरा मतलब इतना पैसे कहां से आता है यह अपन को नहीं मालूम साब आईये सामे जी शुभं शुभं यह जी जी साब है यह गुरू जी से मिलना चाहते हैं गुरू जी से हाँ आज तो नहीं आज का दिन गुरू जी के आश्रम का विशिष्ट निरक्षन दिन है इंस्पेक्शन डे पता नहीं समय वो कहां होंगे बेटर यही होगा आप किसी और दिना है शुभं एक गुरू कोई पूजा पाट प्रवचेन वाला संत है क्या नहीं साब इस आश्रम का किसी धरम से कोई संबन नहीं है सुना है रिशिवन का दर्वाजा हर धरम के बेसारा लोगों के लिए हमेशा खुला रहता है शमा करें इस जगा धुम्रपान मना है शुभं एक गुरू जी गुरू जी मैंने इस इस ने किया इन दोनों की गलती की वज़े से गुरू जी तीन दिन से उपास कर रहे हैं उनने कुछ नहीं खाया तुम दोनों अभी गुरू जी के पास जाओगे और उनसे माफी मांगोगे शुभं शुरू जी शुभं हम कभी सिगरेट ने पियेंगे हम कभी जग्रा भी नहीं करेंगे हम से तुटी होगे गुरू जी अब करेंगे ना गुरू जी तुबारा तो नहीं करोगे ना नहीं गुरू जी एक बुरी खबर है सुना है कि मंत्री पाटिल के लोग गावालों से जमीन खरीद रहें अब तो पी यह गया पी अरे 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 गुरू जी आरे गुरू जी दिन रात इनको शराब पिला रहे हैं इनसे आप क्या बात करेंगे गुरू जी चोड़ना गुरू जी चल पीले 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 अरे गुरू जी तुम्हारा कुछ नहीं काड़ सकता है यह गुरू जी अनत तुमको यहीं पर दबाएगा तरक्य होने नहीं देगा समझा ना गव्रानिका नहीं मंतरी साब ने बॉला है मुम्मबे में सबको एखोली और राशन काड मिलेगा मुम रामनात औरामनात आरे क्या होगे तुम्लों को अरी रामनात इतने साल सरकार से लड़कर तुम्लों को यह जमीन दिलवाई और तुम्होग इसको बेज कर जा रोटेल को बोलना वो जो कर रहे है न वो ठीक नहीं है और मैं चुप नहीं रहूंगा क्या जात अलटीने चेक जम याना पे शहाए दोगा है जब मुकदम ये पंदरा लाग फे उपर के खर्चे के लिए इसका हिसा आग से देना खोटे यह जितनी भी जमीन खरीद रहे हो याद रहे कागज के काम में कोई भी कमी नहीं होनी चाहिए और सारा पईसा पंचायत ओफिस के जरीये ही दिया जाना चाहिए आप मुझे पर छोड़िये सेर जो कुछ होगा कानून के तौर पर ही होगा not to worry आज तो कमाल हो मुझे लगा जोर जबर्दस्ति करनी पड़ेगी पर तेरे नसी बहुत अच्छा है आज लोग जमीन बेजने के लिए लाइन लगा रहे है नेता को नीती नहीं सिखा रहा हूँ लेकिन दुनिया में ऐसी कोई जगा नहीं है जहां पैसे गिनी चलती हो नमस्ते जी नमस्ते नमस्ते 15 गुंठा जमीन 5 गुंठा जमीन 5 गुंठा जादाव एक गुंठा का 2000 पंधा गुंठा का 3000 विटनेश उसला गा अउसर पंच ये ले एक दो तीन 3000 अंगुठा लगा अरे ये हाथ नहीं वो हाथ कि अञैक लिभए भी स्वें पूक विषव कि जस् सारग्ट्यौ्टॉ प्री्हाजब दिल्धर्द अमरै प्रीआ जासर के जौे सेramos। अपनी मुंबई को दुसरे राच्चे के लोग आकर कबजा कर रहे हैं जब हमारी सरकार मुप में घर बान के दे रही है तो उसका फाइदा उठाने का पहला हथ आप लोगों का है आप लोगों को बिजली पानी देने की जिम्मेदारी मेरी और आने वाले दो साल में यही पर विल्डिंग बनेगी और आप सभी लोगों को पक्का कर मिलेगा जैहिन उम्मिद बेचो और जीतने वाले उम्मिदवार बने रो यह सारी पर्मनेंट वोट बैंक तुमें मुप में दे दिये मुबारकों धन्यवाद साब जी हर एक से दस बाई दस खोले का तस अजार उपे लिया इसे कहते है एक दाम तीन काम काम बार पुटिंग पर चलेगा तो ही हम जल से जल देख शेहर का इंफ्रस्ट्रक्चर दे पाएंगे वक्त पैसा है यह बात कंस्ट्रक्शन के बिस्निस में सबसे ज़्यादा लागू होती है जीजी सिटी एक ऐसा शहर होगा जिसे हिंदुस्तान के लोगों ने सपने में भी नहीं देखा होगा यह फेस वन अम्यूजमेंट पार्क, फाइफ स्टार क्लब, गॉल्फ कोस के साथ इसके पूरे होते ही लोग यह आना शुरू हो जाएंगे फिर उनके पैसे से और क्लब की कमाई से हम फेस टू शुरू करेंगे हाउसिंग क्लान बाद अच्छा है लेकिन पाठिल उसके लिए मुझे यह आश्रम की जमीं चाहिए अरे थोड़ा सबर करो जीजी जब आसपास की सारी जमीन हमारी हो गई है तो आधिवासी लोग भी चले जाएंगे फिर यह गुरुजी यह आके ले बटके क्या करेंगे वो भी चले गएंगे अपने आप चले हम भी यहां का एक एक हरा पत्ता डाली बेड़ सब गुरुजी की मेहनत और पसीने का फल है यह जमीन सारी बंजर थी हमें उस मंत्री पाठिल को रोकना होगा वरना इस सुंदर वन को सीमन के जंगल में बदल देगा हां शुभम पकेल साब इस पाठिल का क्या करें कुछ सोचाया आपने सौकी सीधी एक ही बात है हमें कोड से स्टे ओलडर लेना होगा और यह कंस्रक्शन बंद करना होगा हम तुम्हारा सुपरवाइजर कौन है बात क्या है यह सारा कंस्रक्शन आपको तुरंत रोकना पड़ेगा क्यों यह रिट पेटिशन का कॉपी है है क्या इसमें अपने सेट से बोल अपने लॉयर से पूछे क्या है अरे यह पोटकेस बोटकेस तो चलता रहेगा जीजी इस इलाक एका विधाया क्याने के विधाता मैं हूँ मुझ पे भरोजर रुखो अगर काम रुख गया तो मैं बुरी तरह फस जाऊँगा पैसा पानी की तरह लग चुका है तुम इस बुड़े गुरू का कुछ नहीं कर सकते मैं एक दो चुब बैट रिट पिटिशन नोटीज आप मजाग समझते हैं हुआ क्या अब ये बेलिफ और सरकारी ओफिसर्स हमारे गवा है स्टे ओर्डर दीजिए कंस्ट्रक्शन रोकने का नोटीज आपको दो हफते पहले मिला और अभी भी आप काम कर रहे हैं ये स्टे ओर्डर को सिरियसली लीजिए अब अगर आपने कंस्ट्रक्शन का काम चालू रखा तो केस होगा कंटेंट अब कोर्ट का देखे वखिल साब हम तो जमीन मना रहे हैं पारक के लिए फिर कैसा कंटेंट अब कोरट स्टे ओर्डर सारे कंस्ट्रक्शन पर है अब ये पूरे इलाके में आप कही भी कोई भी काम नहीं कर सकते हम आपस में सब सेटिल कर लेते हैं अभी सेटिल कर लेते हैं बंद करना सारा काम आप स्टे ओर्डर हटने का इंतजार कर सकते हम नहीं ये बताये कब लोटा रहे हमारे पैसे करेंट सिचुएशन क्या है देखिये आप लोगोंने मेरा इतना साथ दिया बस कुछ फक्त और अगर तीन महिने में काम शुरू नहीं हुआ तो आप लोगों को आपकी पैसे मिल जाएंगे अब क्या करोगी जी जी कुछ ना कुछ तो करूँगा मैं तुमारे लिए कुछ कर सकती हूँ वर्दन इंडस्ट्रीस के सामने हम तुम कुछ नहीं है आज कह दिया पाटल साब तुबारा मत क्या ना तस साल पहले मेरे पास तीन अजार उपए नहीं थे और अगले तीन साल में मैं वर्दन इंडस्ट्रीस को गेफ्राप करके आपको तोफे में पेश दूँगा अरे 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 बुडनियूस तो सुनो पहले चो आश्रम की जमीन है ना वह सरकार ने इस गुरू के गुरूरिशी वैध्यानात को पचास साल की लीज पर दी थी वह लीज अगले साल खतम हो रही है तो वह फिर से लीज मांगेगा मांगी है पचास साल उसने दर्खवस भी दी है सीएम को लेकिन सीएम ने मन्जूरी नहीं दी और देंगे भी नहीं क्यों क्योंकि इस सरकार को गिरते गिरते यह पाटिल ने बचाया था और आगे भी पाटिल ही बचायेगा जीजी सिर्फ एक साल ये लीज खतम होने तक रुखना पड़ेगा एक साल आपका दिमाग हराब हो गया है अगर एक साल तक सब कुछ ऐसे ही पड़ा रहेगा तो मेरी करोडो रुपे की मशीरी सड़ी आगी पाटिल इसका क्या करूं कबाड़ी यां भंगार में बेचूं करोडो रुपे पर ब्याज का मीटा डाउन है अब हम क्या कर सकते है कुछ तो करना होगा उस पाकर बुटे की कोई तो कमजोरी होगी बस उसकी कमीज का एक थागा मिल जाए तो उसके सूत को केच कर साले को नंगा करतूं बस एक कमजोरी मिल जाए एक कमजोरी मेरे मन ये उजली उजली किरने चम की जीवन धरपण में ये उजली उजली किरने चम की जीवन धरपण में ये धूप चाओं की अनवन हर दिशा तना चेतन मन है सब कुछ नया नया मेरे मन मेरे मन मेरे मन मेरे मन मेरे मन ये उजली उजली किरने चम की जीवन धरपण में हाँ धरती की गोद में है सपनों का वो नकल छोड़ा जहां था हमने बचपन का हम सफर क्या हो का जाने आगे पतली हुई हवा है महसूस जो किया है उसमें बड़ा मजा है कभी सोचों ये कहूंगी कभी सोचों ये कहूंगी वो कभी लगे अपना सा और कभी लगे सपना सा है सब कुछ नया नया मेरे मन मेरे मन मेरे मन, मेरे मन, मेरे मन खोया है चैन दिन का रातों की नींद खोई यादों में आज कल तो रहने लगा है कोई ये मिल जाए जो तेला तो मैं कहूंगी आपी हू मैं अजीब पागल सपनों के इस पियापी ये उजली उजली किरने चमकी जीवन दरपन में ये उजली उजली किरने चमकी जीवन दरपन में ये दूप उछाव की अनबन हर दिशा कनाचे तनमन है सब कुछ नया नया मेरे मन मेरे मन मेरे मन मेरे मन, मेरे मन, मेरे मन मेरे मन, मेरे मन, मेरे मन लिजिये टांक वोमी वाडिया गरम छे आराम थी अवे रवाद एनी मारे एकली बदी तुने फिकर चिन्था होते ने तो यह आवी ने सहदो संथ तो तू नहीं बनते मैं जानता था कि तुम वर्दन इंडस्रीज को अच्छी तरह संभालोगे और तुमने संभाला अवे मसका मारवानू छोड़नी, बहुत है ग्यू नव यू लिसन टू मे तेरा बेटा को अच्छी स्कूल में से निकालके तुने इधर पढ़ा है, मैंने कुछ बोला, नहीं, कुछ नहीं वो बिचारा होटी कल्चर और टीश्यो कल्चर सिखकर क्या करेगा और अपना मील और इंडस्रीज कौन चलाएगा अब मैं तेरा बेटा जैदेव को मुंबई ले जाकर बिजनेस सिखाऊँगा होमी मैं भी यही चाहता हूँ कि वो तुमारे साथ लग जाए और तुम इसे बिजनेस के सही तौर तरीके सिखाओ आख जैदेव भी तो तुमारा ही बेटा अरे अरे बेटा सू करेज़ा आया आवने बैसन हम तुम्हें मुंबई ले जाने के लिए आये हैं जैसा बाब जाने आएगा दरूर आएगा अभी कुछ दिन तो मेरे पास रहने दो अभी तो आया यह हां हां रहो रहो लेकिन जल्दी से मुंबई आ जाओ और अपना अज़ जी माधवी ने क्रेजुएशन कर लिया है और मैंने आपसे कई बार काया कि इसके लिए को अच्छा सा लड़का डूंडे कोई जरूत नहीं मैं आपको छोड़के कहीं नहीं जाओंगी मैं भी आपको छोड़के कहीं नहीं जाओंगी चलो मानसी पेटा तुमने कल तीन लोगों को सिंगापूर ले जाने की बात की थी जी बाब तो ले जाओ कुसुम को बजनलाल को और माधवी को कितने दिन के लिए जाना होगा हफते दो हफते में ट्रेनिंग पूरी हो जाएगी बाब टिशु लाब के लिए सिंगापूर एक्विपमेंट लेने तो जा यह सब कैसे सिख पाएंगे हम लोग कहें उद्धाव सुने माधव यह जैदे भी ना सुनती जाओ उस लट्टू की गोल गोल बाते क्यों आद्वोकेट भजनलाल क्योंकि अकोर्डिंग टू लौ हर भारतिय नाग्रे बिना वैलेट पासपोर्ट और वीजा के राष्टर की सीमा में रहने कातिकारी है किन्तु सीमा विच्चेदन करना हो तो वैद अवैपत्र और द्रिश्ट्रांग होना तो अवेश्यक बताएं यह बस बस बाजन बंद कर सुन तो जै मुझसे कह रहा था कि इससे भी बड़े बड़े बीज ग्रीन हाउस और बनाएगा उसमें पांच लाग पौद्रे उगाएगा वो भी सिर्फ आठ महीनों में और बारिश से पहल और हां वो यह भी कह रहा था कि तुझे मुझे और भजनलाल को सिंगापूर जा जिसे ना जाना हो जाके गुरुजी से बात करें वैसे कुसुम जी एक पात बताईए आप पेड़ पौधों के बारे में क्या जा यहीं के पेड़ पौधे हरे होते हैं वाह पेड़ पौधे हरे होते हैं वैसे पेड़ पौधे लाल पीले और नीले भी होते हैं आप साखी तरू विटप वरिक्ष साल नग जान पत्री वननी डाली दुप दुरुप गाच बखान कितने सोला और जाड जंक है भज़ान लाग है भज़ां संधिया यहीं समापत ही शुभाम जोब शुभाम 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 बेटा तुम्हारों मुंबई जाकर बिजनस सीखना जरूरी है और होमी को रिटाइर भी तो होना है न पर बाबा आपका सपना तो तुम्हें मेरा सपना याद है एक ही तो सपना है आपका बाबा इस पूरे उजाड बंजे रिलाके को हरा बरा और खुशाल देखना बाबा में रिलाकों बेट लगा कर आपका सपना पुरा करूँगा उसी दिन का तो इंतजार है बेटा मुझे आज मैं तुम्हें बिजनस का अपना एक मूल मंतर समझाना चाहता हूँ देखो बेटा दुनिया को कुछ देने की शक्ती सिर्फ अच्छाई में है क्योंके बुराई सिर्फ चीनना और लूटना जानती है चोर, टाकू, शैतान सिर्फ दूसरों से चीन सकते हैं वो कुछ दे नहीं सकते सिवाए दुक के तुम जब भी किसी इंसान से मिलो तो उसे लेन देन के इसी तरह दूपर तोलना परकना कि वो कुछ दुनिया को देने निकला है या चीनने लेकिन बाबा अगर सिर्फ देते रहेंगे तो कमाएंगे कैसे बिजनिस आगे कैसे बढ़ेगा कमाओ खूप कमाओ लेकिन अपनी कमाई का एक बड़ा हिस्सा समाज की बेतरी के लिए खर्च करो फिर तुम्हें अपनी कमाई का सही मकसद और समाज का स्नेह मिलेगा और समाज का यही स्नेह तुम्हारी असली कमाई होगी सच्चा धन होगा समझे बिट? जी लिकड़ा मैं तेरे पपा का बड़ा क्रिटिक हूँ पर असल में उसकी बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ इज़त करता हूँ कौन आदमी है आज के दिन में जो इतना सारा पैसा छोड़कर गरीब आदिवासियों की सिवा करेगा जी बाई बेटा पिताजी ने ये इंडस्ट्री शुरू किया तब मेरे पास इस कंपणी के 25 टका शेर्स थे ये अलग दुनिया है बेटे ये है बिजनेस की दुनिया यहां मैं तुम्हें दिखाऊँगा कि कैसे हम रुई को रुपिय में बदलते हैं बिजनेस की मूल बात यही होनी चाहिए कि तुम्हारी प्रोड़क की क्वालिटी मार्केट में सबसे बहतर हो और उसका भाव सबसे उचित हो ये तुम्हारे पिताजी की सोच और फिलोसोफी रही है इसी को पाने के लिए अखिर में बिजनेस में कामियावी इस पर है कि आप अपने मेन पावर को कैसे संभालते हैं अब इस कंपनी को आगी ले जाना तुम्हारा रिस्पॉंसिवलेटी है नव इस इस दे अन्यूल रिपॉर्ट प्लीस स्टडी इट एक्सलेंट प्रेम जी मैं जानता था कि आपके बहुत सारे धंदे हैं लेकिन ये वर्दन इंडस्टीज की डिलेशिप यह तो बहुत अची बात है मेरे पास एक बिजनेस प्रपोजल है जिससे हम दोनों का फाइदा हो सकता है आप इस जहदे वर्दन से मेरी मीटिंग फिक्स करवा सकते हैं अरे बीस साल से मैं अपने शुरूम में उनकी मिल का कपड़ा बेजते आया हूँ और तुम एक मीटिंग के बारे में पूछ रहे हो मीटिंग फिक्स हो गई समझो बाइद वे इस जहदे वर्दन का कोई दोस्वोस्त है बंबई में अब भी तो आया है बंबे और वैसे भी यहाँ उसका कोई दोस्त नहीं है मेरे पास अगर उसका फोन नंबर होता तो अभी मीटिंग फिक्स करा देता प्रेम जी इसे ज़र अर्जिंट समझे हो जाएगा जी जी सब मो कॉफी प्रेम जी नहीं मैं चलता हूँ जी जी का आइडिया बहुत अच्छा है बात आप लोगों की है आप खुद तही कर लीजी ओल दो बेस्ट तो यू थैंक यू प्रेम जी थैंक्स की क्या वाद मिलते हैं आपकी जानता कोन है आपकी बात सही है लेकिन जितना भी कपड़ा बनाते हैं बिना एड़टाइजिंग के सब बिग जाता है तो फिर अड़टाइजिंग पर पैसा क्यों खर्च करें वोई तो बता रहा हूँ आप अपना सबसे रचा कपड़ा कितने में बेचते हैं संजिए हजार रुपे पर मीटर अगर अगर इसी कपड़ को फैशन लेबल दे दिया जाए जैसे अर्मानी वाइसल तो उसी कपड़ की बनी हुई पैंट कम से तस हजार रुपे की बिगेगी आपका मुनाफ़ दस गुना जादा था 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 यूज जी जी जिश चिज पर हाथ रख्ता है वो सोना बन जाता है इसलिए वर्दन टेक्स्टाइल्स को एक फैशन लेबल देना चाहता हूँ वाला वाला सारा फैनाइन्स मेरा होगा डिजाइन्स रागा के और कपड़े वर्दन के क्या कहते हूँ पुरा ना माने तो एक सवाल पूछों और भी तो टेक्स्टाइल मिल्स है जो एड़टाइजिंग नहीं करते फिर आप मेरे इपास क्यों है हर बड़ी टेक्स्टाइल कंपणी का अपने एक फैशन लेबल है और फिर मैं किसी भी फटीचर कंपणी के साथ जुड़िया हूँ तो न्यूस क्या बनेगा यहां जी पहली बार फैशन के दुनिया में कदम रख रहा है यूस टॉप डिजाइनर रागा के साथ बिगर न्यूस वर्दन टेक्स्टाइल के साथ फ्रंट पेज हेडलाइन्स जदिफ मुझे सिफ तुम्हारा माटीरियल चाहिए वो भी क्रेडिट पे उसके जगह मैं तुम्हें वन थर्ड बाटनर्शिप दे रहा हूँ वो भी सिफ प्रॉफिट में लॉस मेरा सिर्फ मेरा आपका उफर वाख़ी बहुत अच्छा है मैं अंकल वाडिया से बात करके आपको बताता हूँ देखो जदिफ फैशन यंग लोगों का है आज की जनरेशन यंग माइंड सुसी यह अंकल वाडिया जैसे लोग नहीं समझेंगे इसलिए तो आज तक उन्होंने एड़टाइ पिर यह अंकल वाडिया अंकल वाडिया मेरे फादर के पार्टनर और तुम्हारे पिताजी मिस्टर वर्दन मेरे पिताजी वो बिजनस नहीं सवानते अच्छा ओके लट्स हाव लांच यह स्टेक्स बोट अच्छे मिलते हैं सौरी मैं नन वेजटेरियन नहीं काता हूँ तो वेज भी अच्छे मिलते होगा जव जव देव बोले तब? जव देव नहीं, जव वाला शॉरी ये वाला वाला क्या है? वाला मेंज वाला मतलब वाला वाला विटर मैंने हो ओनलीन प्रॉफिट हाँ हाँ मैं समझ गया ज़रा सोचे अंकल हर टॉप टेक्स्टाइल कंपणी का अपना फैशन लेबल होता है मैं जानता हूँ अंकल इसी फैशन लेबल के वज़ा से वो लोग वही कपड़ा दुगने तिगने दाम पर बेज़ते हैं जिससे उन लोगो जादा प्रॉफिट होता है मैंने सब पता लगा लिया अंकल आजमी लोग ठीक है प्रेम जी बै ने क्या कहा है प्रेम जी बै ने कहा है लोग बहुत अच्छे हैं इन फैक्ट वो खुद उनकी कंस्ट्रक्शन कंपणी में पैसा इन्वेस्ट करते हैं दिक्रा मैंने कभी अद्वर्टेजिंग वगेरे नहीं की अपसे ये कंपणी तुमको संभालना है तेरा दिमग बोलता है बरोबर है तो बस गो हेड सबसे पहले एक ब्रेंड नेम ते करना होगा मेरी मानलो मनाली इस अ ग्रेट नेम ये फश्ट लेवल ये चर्शकाद दा मनाली वर्कस हम गड़त वाफ और वर्दन और गाफ और गॉर्फ और रागा वागा वागा जी जी तास ब्रिलियंट वागा भाय रागा इ उमुस्ट आंस लागा इंख व्रेंच एक प्राविस नहीं प्राविस और जिए कॉलिटी क्वालिटी रागा है तो क्वालिटी है वर्दन टेक्स्टाल है तो क्वालिटी होगी ही I think we should sell something different, don't you? I think we should sell sex वागा फाशन वर्शन वर्शन प्राविस्टी अग्योड एफ एक्षी Come on Raga यह वो हिप वो जोबी लेकिन मुझे लगता है हम लोगों को मिडल क्लास लोगों को टार्किट करना चाहिए मिडल क्लास को ब्राड नेम की नहीं सिर्फ पहली तारिक की चिन्ता होती है मेरे कुटब मिनार हाँ वो एक सेकेंड ड्रगण यह मुझे कुटुब मिनार क्यों बुला रहे थे जी जी को जो भी शक्स अच्छा लगता है उसको मन पसंद इमारत का नाम देता है और आपको क्या बलाते हैं गेस करो आइफल टावर वाला वाला हमें वागा फैशन्स को हाइप करना होगा सिव अड़िटाइजिंग से नहीं पाटीज प्रेस कॉंफरेंसे राम शोज विमन वाइन मनी क्यों जी जी इसी से न्यूज गरम होती है मेडिया से कैसे डिल करना मैं तुमें सिखाऊंगा इस वक तुम्हारे दो ही मकसद होने चाहिए वर्क हार्ड पार्टी हाडर ये दो चीज़े जवानी में जमकर होती है लेकिन जवानी तो काम करने के लिए है न और पार्टी और डिसकोस का असली मजा तो बड़ापे में ह जब मैं 16 साल का था था केम्सफर्ट क्लब डेली मेरे बापने मेरे आद में ब्याद में और का वेटा आज के बाद कोई भी चीज़ चुप कर नहीं करना है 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 जै है तुम हमेशा है कपड़े पेंटे हो है क्यों कुछ नहीं लिसन हमें क्विक्ली पूरा एड़टाइस चुरु करना चाहिए कम से कम देट दो करोड का इंवस्मेंट होगा लेकिन यह तो बहुत जादा है दोस्त वागा फैशन्स की एक बीचीज हजार रुपे के नीचे नहीं बिकेगी चाहे एक रुमाल हो या एक मोजार नफिंग अफिटेशन मैं लेकिन देट दो करोड का क यह तो सब्सक्राइव था कर भागा चाहे घर्ट आत बाख बैवाच उन्सेप सब को क्लियर हुआ हम यह यह जाए ट्रहा काई सारी लडगी अच रहें अँछ यह ज़द का इंस सारी लडगी आ बीच। नाच रहें हैं लेकिन विदेश मेह क्यों हिंडी इंदृस्तान में मेरे दोस्त, अच्छी अर्विटाइसिंग इसी होती है, नहीं तो दो कमीज के पिक्चर ने कालो और पेपर में चिपका दो, वही तो होगी अर्विटाइसिंग देखो ब्रॉदर, सी, देखो ब्रॉदर, सी, फिल्म हस तो बी सेक्सी साथ नहीं दोगे? इसमी बहुत माप तोल के साथ देते हो, शाम को क्या कर रहे हो? कुम आन या करो लोगी अरे अरे जा स्टांसे किया? स्टूपड अर्यूपड या आतों पर नाशना आता है सीख लो क्योंके कल तुमारी दोनों टांगे नहीं रहेंगी आम सॉरी जीजी मुझे नहीं मालूम थाई आपके साथ है आम रिली सॉरी पोल मुझे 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 जीजी जीजी जे थाईलंड नहीं आ रहा है क्या हुआ कुछ नहीं मैं आके क्या करूंगा जीजी अरे यार आड का पूरा कैंपेंग शूट होने जा रहा है और तुम पार्टनर हो मेरे हाँ जी जी लेकिन मैंने कहा था ना मुझे बहुत जरूरी काम से सिंगपो जाना है हाँ मैंने पता किया तुमारे लाब की पूरी ट्रेनिंग थाईलंड में भी होती है और लाब का पूरा एकुपमेंट मैं इंपोर्ट करा रहूंगा चिल आज से अपना अर प्रोग्राम उच्पे शोड़ताँ ठीक है अब लेकिन मेरे साथ दो-तीन लोग और आहे हैं अंकल अंटी टाइप नहींगे नहीं अंकल अंटी टाइप अंटी टोस्त क्यों अरे जैद तू तू तो अचागया पेच्ट्वी पर आगया अज दो सेलिवर्ट करना ही है कमाँ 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 अरे लो याड अरे दोस्त ये शेम्पें ये शराब नहीं कोई नहीं कहता है कमाँ कामका शर्माता श्यर्स वाला चल अकेला अरे जैदेव भाईया शुभम अरे भजनलाल भाईया शुभम बैठे बैठे अशा तो ये है वो पार्टी के कंस्रॉक्शन का काम अरे इतना ही नहीं वहाँ पाहडी के पीछे तो और भी काफी काम लगा हुआ था कहां पीछे लेकिन फिलहाल सब रुका हुआ है अच्छा वैसे तुम यह क्या कर रहे है वह भाईया विदेश यात्रा में मात्रिस पनेही का भाव था आज वह भी पूर्ण हो गया अच्छा ये बहुत अच्छे प्रणाम बाबा प्रणाम बाबा पेटा अपने बजर्गों को याद रखना एक अच्छी संसकारिक परंपरा है अक्के साथ इनसान कभी-कभी बहग जाता है उस वक्त बजर्गों का आशिरवाद उस संसकारी उसे समालते हैं जेदेव तुमारी मा जहां भी होगी हर पल तुम्हे आशिरवाद देती होगे अच्छा तरीका है किसी का ध्यान अपनी दरफ खीचने का उसे छेटते रहो लेकिन उससे बात न करो उससे दूर-दूर रहो लेकिन दिखते भी रहो अब और क्या-क्या करोगी हां हेई पॉपपिन अब तक बिल्कुल वैसे ही हो हां पॉपपिन की तरह तुबली पतली कभी बदलोगी नहीं जितना भी खीचो फिर वापस वैसे लट्टू तुम बेगा बदले हो जब थेको खूंते रहते हो लट्टू कहीं का अपना काम करो ना मुझे अपना काम करने दो यह तुम इतना भाव क्यू गाती हो हां तुम्हारा प्रॉबलम क्या है? बोलो ना क्या प्रॉबलम प्रॉबलम तो संभावना क्या है कि हम यहां पर एक रास्ते से हटो तो भजनलाल मैं वो क्या कह रहा था कि मुंबाई जाकर अपने बुद्धी खो दिये अरे भाई तुम दोनों क्यूं हमेशा अपस में लड़ते रहते हो अब कम से कम विदेश यात्रा से पहले तो संधी कर लो समझ होता अकॉर्डिंग टू लॉव सीज फायर करेक्ट जो हो कायर वही करें सीज फायर हाटो तुम्हें पदे तुम्हारा प्रॉब्लम क्या है तुम लड़की नहीं लड़ाकी हो इसलिए भजनलाल मैंने डिसाइड किया है कि मैं इसको अपने साथ थाइलेंड लेके नहीं जा रहा हूँ तो ना ले जाओ और जाकर गुरु जी से भी कह दो इसलिए मित्र हम सिंगापुर नहीं जारें नए थाइलेंड थाइलेंड हाँ थाइलेंड? हाँ सुनए इंगलेंड पोलेंड हॉलेंड चुपाम हाँ शुपाम लेकिन जैदेव लोग जा कर रहें बस ये समझ लीजे कि विमान उड़ने के लिए तैयार है I don't believe this man तेरे दोस्त कुतब मिनार के साथ तीन और मिनार तो हो गए ना चार मिनार लगता है डांडी मार्च पर नीट पर ये कुतब मिनार इतना परेशान क्यों लग रहा है हां बात करता हम रुको जी जी एक प्रॉब्लम है इनलों का बैगेज नहीं मिला मेरा भी बैगेज नहीं पहुचा Lucky girl अपनी फेवरेट होबी बलग जाओ शापिंग नहीं वैसे ग्राउंट स्टाफ कह रहा था के एक दो दिन में सामान मिल जाएगा एक दो दिन और तप तक हम क्या करेंगे अब जो तनपरे यही बचा जादे भाईया हमारा तो सर्वस्व लोट गया ना सर्वस्व एवरिधिंग दो जोडी कपडे तेल किशी अंतरवस्त्र अंतरवस्त्र अंव अंदर्वेव वाला चले और देचल अंतरवस्त्र जोड़वा खूंग भर्वरा मत तक ही जोड़को तया अंतरवस्त्र आपने अपने कमरे विल गए हाँ था कमरे विल गए यह विल गए वंव वंव लोब्स्टर्स रिया था जोग दूब शेरा खाना हमने खायेंगे नहीं फिकर मत करो में तो यह देख भी नहीं सकती चलो यहां से कंगा जुए खाना देखकर पेड़ भर गया नहीं एक्चिलीओ करने देखिये हम यह नहीं खायेंगे हम तृश चुल भी नहीं सकते यह सब अशुद्ध और अपावित्र है । हम सब उप चुके हम हमें सिर्फ आन्ने चाहिए रोटी चाहिए एक डाल तढ़का चाहिए ठीक है कुछ हो जाएगा मैं थूड़ता हूं कि मैं थूड़ता हूं सुखी सब्सक्राइब है थीक है समझ गया समझ गया तो हे भजनलाल अपने फ्रेंज को बिलाओ कुसुम्हीमादवीजी आई आगया देव likes यूज्द मिलने कहां यह तो चीथड़े हैं यहां कपड़े मिल रहे हैं, आप लोग खरीद लीजिए यह कपड़े? ऐसे कपड़े हम लोग कैसे पहन सकते हैं? यहां कहीं साड़ी नहीं मिलेगी यहां साड़ी बलाउस, धोती, कुर्ता कुछ नहीं मिलेगा जैसा तेश, वैसा भेस बाखी के लोग जो पहन रहे, वो पहन लीजिए बस दो-चार दिन की बात है हम ऐसे कपड़े नहीं पहनते जो कपड़े यहां है, वही पहनने पड़ेंगे वैसे भी तुम्हें यहां कौन जानता है? परन्तु नताशा जी, जो खुशी धोती में है, वो और कहीं नहीं वो कैसे? एक उदारण से समझाता हूँ देखिए, जैसे हवा और रोशनी के आवा गमन के लिए घर में खिड़की होती है उसी प्रकार, शरीर में हावा और पानी के हावा गमन के लिए दोती होती है चलिए, चलिए, आप लोगों के लिए शुद्ध शाकाहरी भोजन तयार आईए, कम नतार चलिए, जल्दी कीजे लेकिन गजनला जी, ऐसे कपड़े निर्वसन नगन सभ्यता है, क्या करेंगे, आईए आपने तो खाना खालिया होगा हमारे खाने की किसको फिकर है नई, मुझे है ना, वैसे मैंने भी खाना नहीं खाया है, एक काम करते है मैं दो मिनिट में बुकड़तावालों को खाना खिला कराता हूँ ओके, अपना अकॉडियन बंकर ऐसी बात नहीं है, नताशा कभी तो सामान नहीं आया, वो तो आप लोगी मदद कर रही है, कुछ भी नहीं कह रही है यहां पर सब लोग हमारा मजा खुड़ा रहे है, और तुम भी मैं मजा, हमें कमजोर और मजबूर मत समझो जैते, यह सब तुम्हें मिल गए है न, इसलिए तुम हमारे साथ ऐसा कर रहे हो, मैं दीदी मैं सब समझती हूँ, यह सब लोग पीट पीचे हम पे हसते हैं, और यह इनका साथ दे रहा है खाना मिलता है तो उसे अपना नसीब समझ के खाना चाहिए, खाने के लिए इतना बड़ा ड्रामा मैंने आज तक नहीं देखा छोड़ो न, क्या ना मैं उसका? माधवी, उसे समझाओ, हमेशा से इंसान वही खाता है, जो उसके आसमास मिलता है अब रेगिस्तान में रहने वाले लोग क्या रोज पालक को भी खाएंगे हम बंगाली मच्री चावल क्यों खाते हैं? क्योंकि वो बंगाल में मिलता है कुछ लोग की तो आदती होती है, हर चीज को मुद्दा बना देते हैं एक काम करो न, प्लीज समझाना तुम्हे पड़ेगा अब मैं उनके लिए जो भी कपड़े खरीदूंगी उन्हें पहनना होगा कि हर न, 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 भी वो गई देखो हाँ, हाँ, हाँ धीरे धीरे हुआ दिल ये जवाँ धीरे धीरे जगे नए अरमाँ धीरे धीरे हुआ दिल ये जवाँ धीरे धीरे जगे नए अरमाँ धीरे धीरे हर न, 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 भी हो कई देखो हाँ, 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 हाँ धीरे धीरे हुआ दिल ये जवाँ धीरे धीरे जगे नए अरमाँ धीरे धीरे हुआ दिल ये जवाँ दिर दिर जग नए अर्मा दिर दिर हर ना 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 भे हो कई देखो हाँ हाँ नई नई राहे नई मन से नई नई जलबे नई महफिल सब कुछ है रया और देखो नई से अदाउ से जड़के दिल हाँ नई नई राहे नई मन से नई जलबे नई महफिल सब कुछ है रया और देखो नई से अदाउ से धड़के दिर धिर कई दुनिया बदल धिर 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 बदला हर पल धिर धिर कई दुनिया बदल धिर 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 बदला हर पल धिर धिर हर ना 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 दे हो कई देखो धीरे धीरे हुआ दिली जवा धीरे धीरे जगे नए अर्मा धीरे धीरे हर ना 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 थे हो कई देखो रंगरलियों का है मेला साथ है साथी अलबेला और इस अंचाज सफर में दिल का राही है अकेला धीरे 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 हर ना ना थे हो कई देखो धीरे धीरे हुआ दिली जवा धीरे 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 जगे नए अर्मा धीरे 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 हर ना ना थे हो कई देखो जै तुम्हें ऐसा नहीं लगता कि भजानलाल जी का मॉडलिंग का एरादा है कुसम जी जीवन का अनन्द लेने में कोई पाप नहीं है ऐसा गुरुजी नहीं जै जी ने ओ तो आपके नए गुरु जैदेव जी है शुभाम चलिए शुक्रिया जूटे हो तुम क्या वा तुम्हें जूट क्यों कहां कि यहां साडी नहीं मिलती हरे मुझे क्या पता में भी तो यहां प्ली बार आया हूं उस हिंदुस्तानी औरत ने कहां पासी में दुकान है कम से कम ऐसे कपड़े नहीं पहने पढ़ते अब उसके साब क्यों जगड़ा क जो भी करूं तुम्हें क्या फरक पड़ता है तुम बिगड रहे हो जैदीव और मैं चुप रहूं है तुम्हें कोई फरक ने पड़ेगा मैं सिगर्ट प्यूँ मैं शरा प्यूँ तो कैसे लगेगा जैदीव तुम नहीं रोकोगी मुझे तुम मुझे सुधार ने आई हो प्लीज मैं जा रहा हूं कि गुरुजी को पता चल गया तो दम की दे रही है मुझे गुरुजी को बताऊगी लो बताऊ लो माधी तो आज भी है की नहीं क्रिकेट पर बैटिंग विल्कुल यह जा भी में जाए पाकिसान की दो इंडिया पाकिसान की दो माधी बचाशे है कल्मा एक लाग जीटा और खुद तो मिनार बचाश अर अजा जिसको जीताना है है गास सबस्क्रिकल इस विजल पीस प्रोब्लम प्रोडक्ष्ण ने कहा कि जॉन अपोट से नहीं निकला है तुमने उसे बात निकी हां कल शम को बात तो की थी वह एपोर्ट के लिए निकलने भी वाला था प्रोड़ को फोन है उसके मैनेजर को फोन करती हूं हलो भासकर नताशा है यह जॉन कहां है वाट भासकर यह गट तो सम्थिंग क्या हो चॉन को फूट पॉजनिंग हो गया है हॉस्पितल में है और ठीक होते होते तीन चार दिन लग जाएंगे इस क्या खंगे तुक्त पॉजनिया को अटल को अटें लगेंगे लिए लागे विए ने लिए लुटिंग मॉड़ देखाएंगे यह रगा मॉड़ तुने एंडियों कॉड़ क्या देखाएंगा एर यार, हाथ में है हीरोंका हार और यूंज आप सिर्फी बजार क्योंक कौण मिनार को मुठा यह जे एक्योंका श्रॉ्ल्याइड यॉदर ए गे यॉव स्यर्ण प्रव कतुँछ यह ज्युल्य गॉद्ई मैं मैं लॉड्लिंग नहीं घुटन दाओ असलिया? आप सीरिस्टो जाओ करोगे? चीजी मैं मादलिंग नहीं कर सकता लिए विसनस के लिए मैं कुछ भी कर सकता ह। तो मोदलिंग में थो यह लेकिन अप में सीरिश्ली जीओ मैं नहीं नहीं करोगे एडेकर पक अबख़यो वापस जाने की टिकेट्स बुक करो सुरी यार बिजनेस शुट होने से पले ही नुक्सान हो गया अन्यवेश नुक्सान तुसे मेरा है है धीरे धीरे हुआ दिल ये जवा धीरे धीरे जगे नए अर्मा धीरे धीरे हुआ दिल ये जवा धीरे धीरे जगे नए अर्मा धीरे धीरे हर नाद नाद भी हो गई देखू हाँ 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 मस्ती में मन लहराए खुद को ये रूक न पाए दिन को तारे गिन गिन के सपनों का महल बनाए नए नए दिन है नए राते नए नए किसे नए बाते नए नए पहचान है सबसे नए नए सारी मुलकाते धीरे धीरे गई दुनिया बदल धीरे धीरे बदला हर पल है धीरे धीरे गई दुनिया बदल धीरे धीरे बदला हर पल धीरे धीरे हर नाद नाद भी हो गई देखू हाँ हाँ कोई इस दिल को समझाए इसको काबू में लाए दिल की बासी क्या जीती रोज नहें दाव लगाए दिल की बासी क्या जीती रोज नहें दाव लगाए धीरे धीरे नहें दाव लगाए धीरे धीरे हुआ दिल ये जवाँ धीरे धीरे जगे नए अरमा धीरे धीरे हुआ दिल ये जवाँ धीरे धीरे जगे नए अरमा धीरे धीरे हर नाथ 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 हो गई देखो हम हूते लगाँ छूसर गुकरता में भरेष नए हमदों के अचे मांचे है जब कहों मैं, acting is like betting AJ, हाँ, क्या लगता है, कौन जीतेगा पता नहीं, कह नहीं सकते तेर भी अंदाज है मुझे भी लगता है, इंडिया ही जीतेगा क्या ग्रेट गापलर रागा, तू क्या कहता है मैं अभी नहीं सही वक्त पर बताऊँगा यही सही वक्त है, यार हाँ, अरफन भाई, क्या रेट चल रहा दसलाग हाता हूँ जी जी, आज मत खेले में, कली तो हारे था जिंदगी में हाँ जीत के बिना मजा ही क्या है अब क्या लगता है मुझे तो लगता है भी इंडिया ही जीतेगी ठीक है तुमारा इंडिया भी लगा देता हूँ नहीं, जी जी, मैं अब और जुवा नहीं कहला हूँ क्या यार बाद बाद पेजएट का कवाड़ अगर देते हो, और चीज में ना चल यार, कूल जी जी जोड़ जी अच्छा चलो जी, मैं भी खेलता हूँ कितना लगा हूँ वह तस हजार तस हजार, किल रहे हूँ या मजाग कर रहे हूँ जीजी 10,000,000 और खाव जीजी इतना नहीं वर्दोन इंडस्टीज के माली को 10-15,000,000 तो कहले जीजी मैं तो 10,000,000 रुपे कभी देखे भी नहीं यार मैं गारंटी लेता हूँ अपने प्रॉफिट जे निकलाएंगे कम आन जे अच्छा तो कि अच्छा क्योड़ता जैग्म 10,000,000 जे वर्दिन एर्फान भाई मैं पार्टनर देखे आए गारंटी लेता हूँ हाँ हाँ जीजी देखे जीजी जीजी प्रॉफिट जीजी कितनी शांती है ना यहां कभी-कभी तनहाई में भी एक अलग सुकून मिलता है तुन्या की तकलीफों से इतनी दूर हो फिर भी परिशान हो मैं तुम्हें परिशान दिख रही हूँ या तो किसी की सोच में हो या परिशान हो और परिशान नहीं हो तो किसी की सोच में हो मैं ना अभी परिशान हो ना कभी रहूँगी परिशान तो वो होते हैं जो कुछ गलत करते हैं बात सोचने की है चलो, आज रात इसी सोच के साथ सोजाओ शुभम शुभम गोल्डन गेट सिटी इस प्रोजेक्ट की एस्टिमेटेड कॉस्ट बीस हजार करो रुपया है 20,000 क्रोज आप एन रहा है के लिए हिंदुस्तान में एक अपना घर एक सारा इलाका सिर्फ हैना रहा है इसके लिए दो तीन बेड्रूम के सुंदर बंगले एक टोटली प्लाइन फुली सल्फ सफिशन और टेक्नोलोजिकली अडवांस शहर फाइफ स्टार फसिलिटीज के साथ और एक बंगले की कीमत पचास लाग से ठाई करोड रुगया ब्रोशर में सारी डीटेल्स है मिस्टर जी जी आपका प्रोजेक किस स्टेज पर है कंस्ट्रक्शन का पहला फेज अम्यूजमेंट पार्क क्लब और गॉल्फ कोस के साथ शुरू हो चुका है मुंबई से तीन घंटे की दूरी पर हम आपको एक स्वापन नगरी दे रहें सारी सुक्सु विदाओं के साथ क्योंके इस जगा का नाम सोंगड है हमने शेयर का नाम गोल्डन गेट सिटी रखा है करद में को हुए इस विद गुजा इस जाहा है तान्को जैनलन तुम क्या गर रह हुए हुए के तुम गूरुजी के बेटे हुए हाँ रिषी वण के गूरुजी तुमारे पताजी है और वर्दन इंड़स्त्रीज़श्स ? अब देखो, मैं समझाता हूँ, मेरे पिताजी का नाम श्रीनात वर्धन है, वर्धन इंडस्री उन्हों नहीं शुरू की थी, फिर कुछ साल पहले वो रिशीवान आश्रम चले गए, तब से होमी वाडिया, जो उनके पार्टनर हैं, वो ही बिजनिस अबालते हैं मैं तो इस प्रोजेक्ट में भी तुम्हें अपना पार्टनर बनाना चाहता था, पर कंस्ट्रक्शन पर स्टे, सारा प्रोजेक्ट भसा हुआ था, तो मैं कैसे पूछता, अपने साथ तुम्हें थोड़ी बढ़ाद होने देता, पर ऊपरवाले का भी जवाब नहीं, अब ये पूरा प्रोजेक्ट तुमारे हाथ में तुम चाहो तो इस प्रोजेक्ट और मुझे दोनों को बचा सकते हो कुरुजी को के के स्टे हटवाओ और मेरे पार्टनर बंचाओ इसमें हम दोनों का फायदा है फायदा ही फायदा है कुछ तो बोल फायदे की बात नहीं है जी जी मैं तुम्हारी मदद करूँ मुझे बहुत अच्छा लगेगा लेकिन मेरी एक शर्थ क्या आश्रम से निकलते वक्त मैंने बाबा से एक वादा किया था कि वहाँ लाखों पेड लगाऊंगा अगर तुम मुझे से वादा करते हो कि उन में से एक पेड भी नहीं काटो गया तो मैं तुमारी मादद जरूर करूगा हर एक पेड जो काटूँगा उसकी जगा दो लगाऊंगा यह मेरा बादा है थैंक्स वरा फ्रेंट बादा आश्चर्या मैंने जिन्दगी में कभी ऐसा सोचा नहीं था कि एक दिन ऐसा चमतकार देखूंगा एक पौधे से सौब पौधे बनेंगे विदेश में सब कुछ ठीक ठाक रहा ना जी तो जाने के वक्त जो चहक थी वो आप क्यों नहीं सुनाई पड़ रही है पौधे जी एक उल्जन है बताईए क्या जीवन का आनन लेने में कोई पाप है आनन कैसा आनन अगर तुम्हारे आनन लेने से किसी और को तकलिफ हो तो तो वो क्या अनन कैसा अनन अब उल्जन क्या है नहीं अब कोई उल्जन नहीं है सुना तुम लोगों ले उल्जन सुलज गई है भजन मेरी भी एक उल्जन है जैदेव गुरु जी से मिलाने किसे ले आया है पुरोहिद जी ये उल्जन नहीं महा उल्जन है ये जैदेव का नया पार्टनर है और विदेश में पता चला कि यही उस पार्टिल का वो बिल्डर है जिसके विरुद गुरुजी ने स्टे उडर लिया है मैंने आपकी बात सुन ली पर मामला काफी आगे बढ़ चुका है मैं भी चाहता हूँ कि इस इलाके की तरक्की हो या लोगों को काम मिले यहां प्रगती और विकास हो लेकिन जो आदिवासी यहां से चले गए हैं उन हजारों आदिवासीयों की जिंदीगी का सवाल आपके इस प्रोजेक्ट से जुड़ा हुआ है उनका भविश क्या है बाबा जीजी यहां पर एक आईटी सेंटर खोलना चाहता है उसने वादा किया है कि जितने भी आदिवासी गए हैं उन सब को वापस लेकर आएगा और काम भी देगा बाबा बस अब आपको स्टेवड हटाना है पेटा मैं इनकी मुश्किल को समझ रहा हूँ पर खुरुजी यह सब मैं आपसे इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आप समझ सकते हैं मैं यहां एक ऐसा शहर बनाना चाहता हूँ जो इस देश में ना हो जहां एक पी छोपड़ा ना हो फिकारी ना हो सारे शहर में कहीं गंदगी ना हो पान की तुक का एक छीटा ना हो बताएए ऐसा कोई शहर है इस देश में यह बात आपको बताने की मैंने कितनी कोशिश की यह थो उपर वाले का शुकर है कि जह मिल गया बस आप मुझे अपना काम करने दीजिए और मैं आपकी हर बात मानता जाऊँगा आपकी योजना क्या है मैं अच्छी तरह समझ चुका हूँ बस थोड़ा सा सोचने दीजिए फिर देखते हैं क्या होता है पिटा अपने दोस को छोड़ाओ जी बाबा इतनी शुबब आओ जी जी प्रिशी देवजी मेरे परीक्षा के दिन आगे रावन सादू का बेज बदल कर आया और मेरा बेटा उसे पैचान ने रहा उसे नियाए का साथ दे रहा एश्वर मुझे शक्ति दे मुझे शक्ति दे एश्वर मुझे शक्ति दे इतना तेटिना, फिरूदल, एषिसेनिन ME जिखेच होलि विष्य दिल दिल क्यों किसी से हार लाद तर्श किसी का छीत नादर दिलकी दिलकी लगी से करके ना मरबिट नादर माफ कर एफितना दिल, एफितना दिल, एफितना दिल क्यों किसी से हार ना दिल, क्यों किसी का जीत ना दिल क्यों किसी से जोड ना दिल, क्यों किसी का खोड ना दिल दिल लगी दिल की लगी से करके ना मर मिट ना दिल माफ कर एफ तयना दिल माफफ़ कर एंफटना दू, एंफटना दू धड़कता दिल, मचलता दिल, तड़पता दिल, तरसता दिल, तहलता दिल, बहलता दिल, फिसलता दिल, समलता दिल जिए पर दिए दिल दिल, जिए पर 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 दिल, जिए किसने सोचा कि इस दिल ने दिल ही दिल में दर्द तफना है समुचा कि इस दिल ने दिल में दर्द दफना है समुचा तडबता कोई ना इसना है जितना जितना दिल मरहबा एस दिल एस दिल एस दिल मरहबा एस दिल एस दिल एस दिल एपी बस्ड़े थैंक यू अच्छा बता मैं कैसी लग रही हूँ अच्छी लग रही हूँ सिर्फ अच्छी लग रही हूँ बहुत अच्छी लग दिया सिर्फ बहुत अच्छी लग दिया ओके बहुत अच्छी लग दिया तुमारे बाबा ने क्या गा अब तक जवाब ने दिया जीजी मतलब वक्त लगेगा कुटो मिनार को बनने को दो बाच्छाओं का वक्त लगा था कहीं उतना वक्त नहीं लगे करने से पहले उसके बारे में ठीक से मालूमात नहीं की थी वो अपना पुराना डीलर है ना प्रेम जी उसी नहीं जीजी को जैदेव से मिलाया और वो खुड जीजी का इन्वेस्टर है और डील भी अच्छी ओफर कर रहा था वो डील हाँ वही बात है लाप के लोब में जाल स्टेड और हटाने का उसका एक खेल था पर जीजी फैशंस में उसके लाखो रुपिया लगे है और यहां उसके करोडों अटके हमें उस जीजी का कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा जाहिदेव का क्या करोगे उसके बारे में समझ मीनियारा कि क्या करो मगर मुझे विश्वात से हो मेरा बेठा जो भी करेगा तो यह है तुम्हारा रिशिवन आश्रम मैंने तु कभी सोचा भी नहीं था कि मुंबई के इतनी करीब इतनी खूब सुरत जगा होगी लेकिन तुम मुझे वहां ले क्यों नहीं जा रहे हो तुम्हें ऐसे तुमसे कि जीजी हमेशा मुझे पागल कहता है लेकिन आए खुद पागल मुझ पर यह कैसा है अच्छा है जीजी का बर्दे किफ्ट है अब पताओ पागल कौन है तुम वह तो मैं हूँ लेकिन क्या तुम बता सकते हो किस पर तुम जानते हो एक लड़की की सबसे बड़ी प्रब्ल में जानना कि जिन्दकी भर कौन उसके लिए पागल रहेगा। कौन उसे कभी धोका नहीं देगा। ये सब जानना बहुत मुश्किल है। लेकिन मैं जान गई हूं कि तुम कभी किसी को धोखा नहीं दोगे। हमेशा सब की मदद करोगे। जै जी जी बहुत अकलीफ में है बहुत बड़ा कर्जा है उस पर बहुत उदासे हो जानता हूं मैं उसकी मदद करने की पूरी कोशिश करो सच तुम जी जी की मदद करोगे जी जी मेरे लिए दोस से बढ़कर है उसने मुझे दुनिया दिखाई मैं उसकी मदद सरूर करूँ जै यह सो नाइस अगर वो मुझे दोस से जादा मांता है तो उसका वो गुरुब आप स्टे ओर्डर हटा क्यों नहीं देता तुमने ठीक से कोशिश नहीं कियोगी वर्ना क्या कोशिश करो तुम उझे करवाना क्या चाहते हो सो करोड रुपया उठा है मार्केट से अगर मेरा यह काम नहीं हुआ तो यह सब उतर जाएगा यहार यह लाली यह पाली रस्ते पर आजाएगा तुम्हारे सपने हैं उमीदे हैं तो मेरी भी हैं दो साल से तुमसे शादी के लिए रुकी हूँ हर लड़की का एक सपना होता है कि वो शादी करें उसका घर बसे उसके बच्चे हो कब तक रुकी रहूँगी मैं कब तक रुकी रहूँगी अगरी बार सुनो नफरा तो ने लग यह मुझे शादी शम्चे अगर मेरा यह काम नहीं कर सकती तो मत करो रोती रो मैं सम्यों का इस लड़ाई में मैं बिल्कु लगे लूँ एक्सेलेंट सैप्लिंग्स काफी बड़े हो गए आप लोग ने बहुत अच्छा काम किया है मित्र जैदिव ग्रीन हाउस नंबर छे के पौदे तो धर्ती में प्रत्यारूपन के लिए तैयार हो चुके हैं वेरी कुल मेरे जीवन को एक दिशा मिल कई है एक उदेश्य मिल कुसुम जी आपको नहीं लगता कि इस रजनात्मा कारणे से कितनी आत्मुसंतुष्टी मिलती है यह पौदे यह पौपिन अरे अरे सुनो तो बपिन कहा जा रही हो थुम तो वापस आगर फिर वैसे ही हो गई वही कपड़े वही डर है अरे रुको तो तो हमेशे अना भागती क्यों है क्या हुआ जैदेव तुम्हे गुरुजी को सब कुछ बता देना चाहिए क्या बता देना चाहिए जो भी हुआ अरे लेकिन क्या हुआ वो सब जो थाइलिंड में हुआ मतलब कुरुजी बहुत परेशान रहते है मैं तो उनके सामने से जैदेव थोड़ी सी सिग्रेट और शराब ही तो पी है हां और बाब जो जी जी के साथ करने वह सही है क्या पता है उसकी पुरी जिंदगी बरबाद हो सकती है मैं आज बाब से बात करूँ नहीं जैदेव जैदेव तुम गुरुजी से सब नहीं को माध्वी तुम हमेशा माध्वी कि मैंने अपने अपको इन सालाखों के अंदर बंद करके रखा हूआ है कि तुम भी बिलकुल ऐसे ही हो गई हमेशा अपने आपके अंदर बंद करके रखती हो और जब आशनम से बाहर जाती हो तो इस पिंजर है अपने साथ ले लेकर जाती हो मुझे समझ नहीं आद्वी तुम हमेशा इतना डरती क्यों हो समझो कि उम्मीद करती हो एक दिन समझो कि यह सब कहना तुम्हारे लिए कितना आसान है ना जैदेव कुछ भी बोलते हो कुछ भी करते हो अनाथ नहीं हो ना और जानते भी में अनाथ हो ना क्या होता है इसमें और रस्मर डालना इन दवाओं की बात ही निराली है एक नए तत्व के मिलते ही इनका चुरित्र बदल जाता है अगर मात्र में थोड़ा भी फर्क आ जाए ना तो यही दवा जहर बन जाती है पर इनसानों की बात और है वो अपने आपको समवाल सकते हैं बेटा तुम्हारा काम कैसे जा रहा है अच्छा जा रहा है बाबा आपसे जीजी के बारे में जरूरी बात करनी थी बाजनलाल इसे दीमी आग पर रखना तैयारोने में वक्त लगेगा हां बोलो बाबा वो जीजी की जमीन के बारे में कुछ सोचा आपने बेटा तुम जानते हो कि मैंने उसके काम में रोक क्यों लगाया नहीं बाबा लेकिन ये जरूर जानता हूं कि उसके काम से यहां बह गिरनी बंद हो गई है तेखो बेटा मैं तरक्की के खिलाफ नहीं हूँ अगर उसे सिटी बनानी है तो पूरा सयादरी घाट खाली है जाए बनाए अपना शहर वो यहीं की जित क्यों कर रहा है सिर्फ इस वज़ा से कि उसे कुछ किये बगायर यहां पर पानी और हरा बरा इलाका मिल रहा है वो अपनी स्वार्थ के लिए मेरी इस दुनिया को उजारना चाहता है बाबा आप जीजी को घलत समझ रहे है बाबा वह ऐसा नहीं है बाबा रिशीवन को कुछ भी नहीं होगा उसने मुझसे वादा किया है वादा एक बिल्डर के वादे पर इतना फरो वो मेरी इस दुनिया को बर्बाद करने पर दुलावा है और तुम उसकी वखालत कर रहे हो वखालत नहीं कर रहा हूं बाबा बाबा मेरी बात तो सुनिए बाबा मेरा दोस्त है उसने पैसे लगाए वो बर्बाद हो जाएगा बाबा और जो उसकी वज़े से आदिवासी परबाद हुएं, उनकी जमीन हड़प करके उन्हें मुंबई के गंदे जौपडों में फिक दिया है, अरे तिलक नगर जाकर देखो, ये वही लोग है, जो तुम्हारे साथ बड़े हुए है, देखो उनकी आहलत क्या है, लेकिन बाबा इसमें जी जी की क्या गलती है, आदि आदिवासी जिमेदार है, ये जो तुम और आज मैं यहां जिन्दा खड़े ना, इसके भी जिमेदार आदिवासी है, तो मैं कुछ नहीं पता, तुम तो चार साल के थे, जब हम छुटिया गुदार के, माह वलेशपर से मुंबई वापिस आ रहे थे, हम सब बहुत खुश और गाड़ी उलट कर खाई में दिर गए, पता चला ड्राइवर उसी वक्त गुजर गया था, जब मेरी आँख खुली तो एक इश्वर के सम्मान रिशी मेरे सामने खड़े थे, उन्होंने जी जान लगाकर तुम्हारी माह को बजाने की कोशिश की, लेकिन वोने हैं बच पाई, देखते ही देखते हमारी दुनिया बदल गई, मेरे सब कुछ चला गया, चिता की आग ने पल भर में सब कुछ चला कर राख कर दिया, मेरी सारी दौलत किसी काम नहीं आए, मेरे असली दन तुम हो, और तुम्हारे लिए मुझे जिद्ना रहना है, उस रिशी ने बहुत सेवा करके तो मैं पुनर जीवन दिया, आश्रम में रहकर मैंने एक निया जीवन देखा, मा अकाल पड़ा था और रिशी लोगों की सेवा कर रहे थे, एक एक बून पाने के लिए लोग तरस रहे थे, सूरज की तेज आज ने धरती को सुखा कर चित करा दिया था, आदमी और जानवर आकाल मर रहे थे, मुझे लगा कि इश्वन ने ये सब देखने के उद्देश से मुझे यहां पोचाया, जिन लोगों ने हमें बचाया है, उन्हें मरते छोड़कर नहीं जा सकता था, मुझे किसी भी तरह भूक मरी और आकाल को मिटाना ह होगा, फिर मैं इस नतीजे पर पहुचा, कि आकाल और भुक मरी से लड़ने के लिए सर्फ एक यहां थ्यार है, हरे आली, मैंने पेड़ पौदे लगाने शुरू कर दिये, यहां सालों साल बारिश नहीं होती थी, हर साल बारिश होने लगी, फिर यहां कभी आकाल नहीं प यह क्या कर रहे हो, तुम्हें पता है कि एक चिंगारी पूरे आश्रम को जला सकती है, भगवान ने ये बुद्धी किसले दिये, हां, शुभाम, शुभाम, गुरुजी आपे बचा लिए जिये, मुझसे गलती हो गई कि मैं गाव छोड़के चला गया, मेरी बीवी गुसर गई, अब इन दोनों को समाल के काम टूरना बहुत मुश्किल हो गया, मेरे तु समझ में नहीं आ रहा, मैं क्या करूँ, आप इन दोनों को आपके आश्रम में रख लीजी, तुम लोगों को कई बार समझाया था, कि शहर में जीने के लिए पैसे लगते हैं, अरे जमीन के बदले में जो रकम मिलिया उस पर कितने दिन जीओगे, इस जन्नत जैसी जगा को छोड़कर, मुंबई के गंदे जोपड़ों में पड़े हो, वो भी कोई जिंदगी है, अब रोने से क्या फाइदा, सब कुछ तो खो दिया, बजलाल बच्चों को ले जाओ, जी, आदिवासी सोनगड के महलो में रहते थे, और मेरी वज़े से जोपड़े में आगे, मैं इसा नहीं कह रहा हूं जी, जी, छोड़ो यार, इतने दिन हो गए, और तुम मेरी बात करने के बजाए इन अदिवासी की बात कर रहे है, इनका क्या है, बोज है हिंदोस्तान पर सिर्फ पच्चे पैदा करना जानते, कमाते हम लोग अटाइक्स हम लोग भरते और ये लोग, अगर तुम्हें मेरा काम नहीं करना है तो, मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं जी, जी, और इस फैशन शो में मैं मॉडलिंग मॉडलिंग अगर तुम्हें बुरा नागे तो मैं बात करूं तुम्हारे पताजी से लेकिन तुम्हारे पताजी से लेकिन तुम्हारे पताजी से लेकिन तुम्हारे पताजी से लेकिन तुम्हारे लेकिन तुम्हारे लेकिन तुम्हारे लेकिन तुम्हारे लेकिन तुम्हारे लेकिन वेज बाइट ओपले ह मेंौन इपले इस फड़ी खेल शो शो वेवाश्च गलागा बाहल कर दो इस आज़ए इस आज़िते ही। प्रेजर के समय कुष्यों कदेगा डूब प्रोल्यू साथी लिए लिए। बढ़ख बरने जो कि आखे ए अ ओ कि अ हो जेदें को ने मरदं काने क्ता है? क्रिए अ प्रस्किज को आजए आ आ हम एस अधान भाय के आणमी है पासा लेने को आई है दें बाईसाब पैसे की एक मिनुट वो 10 लक दे रहा है न इर्फान भाई, यह यह आपके आदमी इर्फान भाई, मेरा पैसा मिल गया तो इसका भी मिल जाएगा, मैंने गारेंटी लिए हाँ इर्फान भाई, साड़े चार करोड रुपया बड़ी रखा मैं, लेकिन मिल जाएगा आपको जी, आप बात करेंगे? आचार, आचार, बात होगी, आप जाएगे पैसा मिल जाएगे जी, जी, साड़े-चार करोड मतलब? तसलाक डॉलर, साड़े-चार करोड होगा लेकिन, हमने तो डॉलर में खेलाई महीं था तुम ही बताओ, डॉलर में खेला कि नी नताशाब पैसा तो देना ही पड़ेगा तुम दो या मैं दू बाते की है लेकिन इस वक मेरा सारा पैसा वो चीजी सिटी में पासावगा तुम्हे कुछ करना पड़ेगा यह पाइगा यह पाइगा Okay, that's it, now on four, turn around, hold it Very good, okay, voila, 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 okay Okay, okay, okay क्या कर रहे हो, नीचे उत्रो तुमने डॉलर में कब खेला डॉलर क्या मैं हर केल खेलूंगा जी जी, तुम जय के साथ गलत कर रहे हो और वो मेरे साथ से कर रहे है तुम लग सब एक जैसे हो क्या कर रहे हो क्या हो गया है तुम्हे तुम जाओ यहां से, इससे पहले मैं कुछ बरूँ जाओ बागलो, नीचे उत्रो, क्या कर रहे हो तुम और तुम क्या कर रहे हो मेरे साथ जी जी जब भसा मैं और साथ उसके दे रहे हो तुम जी जी तुम सब लोगों की चाहती ऐसी है एक बड़ा बकरा भसा तो चल दिया उसके साथ जाओ कोई दरद नहीं है मुझे तुमारी तुम बहले नीचे दो उत्रो अगर मैं उत्राना तो सब उत्रेंगे तुम वो गुरू तुमारा वो इंडस्ट्रेस दोस्त सब एए जाओ अंदर जाके रो यहां आटक बंद करो जाओ मैं आपको कैसे समझाओ के मैं आपको यहां शेयर नी बनाने दूँगा आप समझिये इसमें मेरा करोडो रुपे का फायता है और आपका भी हो सकता है अगर मुझे सिर्फ पैसे ही कमाने होते तो मैं यहां अनात आश्रम क्यों खोलता एक मेंगा बोर्डिंग स्कूल खोलता और दुनिया भर के अमीर लोगों के बच्चों को यहां पढ़ा था मुमभई में कई पानवाले रहजाम है जो बड़े-बड़े डॉक्टरों से ज्यादा पैसे कमाते हैं सवाल पैसे का नहीं है सवाल यह है कि आप पैसा कैसे कमाते हैं और समाज को उसका क्या फाइदा है बहुत उचे सोच बचा रहे हैं आपके जो यहां दुनिया से दूर सुनने में अच्छा लगता है लेकिन आप शायद जानते नहीं कि मैं बिल्डर हूं और अपना काम करवाना अच्छी तरह जानता हूं जानता हूं खूब जानता हूं इसलिए पैसों के लिए गुंडों के सबसे ज्यादा धमकी बरेफोन आप बिल्डर को याते हैं कभी सोचा है क्यों? एक बिल्डर की जान की कीमत क्या है? दसफ़ाजार में लोग तयार हैं दूसरों को मारने के लिए और अगर मैंने उन्हों आनात बच्छों को रास्ते पर छोड़ दिया होता तो दसफ़ाजार बहुत ज्यादा है 500 रुपया कीमत होती है एक बिल्डर की जान की 500 रुपया मैं आप से क्या कहूं मेरा करोड़ो रुपया लगाए शेहर तो मैं बनाऊंगा ही आपका बेटा मेरे साथ जुणने के लिए तैयार है आप तो अपनी जिन्दगी जी चुके बस आशिरवाद दीजिए क्या आपके चीते जी मेरा काम हो जाए मेरा बेटा कभी आपका साथ नहीं देगा आपके बेटे ने हर कदम मेरा साथ दिया है देखेंगे आप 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 एका बात बड़ा कि लड़ी मार्किट का साडी चार करोड रुपया चुकाना है और देखेंगे देखेँ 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 अगा शुभाम करल दे ल enseम करे लिकला कर दोटलो! मुटत ऒरह सिर भारने तो मुटत अगत में समुकर का जिए! मुटत अगत अग है आश्रम के प्रिया जनम जब ये पत्र आप लोगों को मिलेगा तब मैं ये आश्रम छोड़ चुका हूँगा मुझे दुख है जिस आश्रम को हम सबने मिलके समा रहा है वो आज संकट में है और मेरा बेटा उन लोगों का साथ दे रहा है जो आश्रम को उजाड़ना चाते है आज अगर मेरे जीते जी ये हाल है तो मेरे बाद इस आश्रम का क्या होगा इस तुविदा में मैं घुट-घुट के नहीं जी सकता यदे इस आश्रम को उजड़ना है तो अच्छा होगा कि ये कारी मेरी मृत्य के पहले हो जाए जिससे मैं निश्य दो के मर सकूँ आप लोगों से नवे दिन है इस पत्र की बाते मेरे बेटे को न बढ़ाए और नहीं मुझे ढूमने की कोशिश करें यदी मुझे से जाने एंजाने में कोई भूलूयो तो शामा करने आप सबका शुप किम तक बित्ती शुपम आप सक्षास कर देंगे यदी मुझे जाँ आप सक्षास करें यदी मुझे गे विदेगे को विदेगे पातिल शाब काश हमारे कुछ हैमेल जाइसे होते तो सभाज आमा देते यहां क्यों आते यहां क्यों आते आओ कुछ मिनार है पातिल साब चैवर्दन मंतरी अमृत पातिल नाइस वीडियो कैसे है गुरुजी अचे बाबा से बात वी जी जी आँ हुई यहां बात वहीं की बहीं है अब सब कुछ तुम परें अब सब कुछ तुम परें कहां जा ते आँ आता हूं यह डिजाइन बहुत बढ़िया है वह तैंक यू मैं आपके लिए पेक बना दू क्या दाम क्या है पैसे तो 35,000 पैसे तो 35,000 सिर्फ आपके लिए यह दाम है अब आवाल चुछ कंटीर आपके अपर में आपके ड़ाइब आपके आपके तबित कई थेको आप मेडिकल रपऊ तो मेडिकल रपो नहीं जाए जा आपको शाएद फूड पोई्ग या ऐसा कुछ वा था नहीं फूट पोईजनिंग, लगता है आपको कुछ गलत फैमी होगी आप वागा फैशन वेर के लिए मॉडलिंग करने वाले थे वागा, वो किया है एक बात बताईए, आप जीजी, करुगुप्ता को जानते है जीजी, नताशा का बॉइफरेंड लगता है उसने आपको पोपट बनाया अब, सौरी, अगर आप पुरान अमाने तो मैपसे कुछ कुछ मांग सकता हूँ क्या, सिर्फ आपके पाँच मिनिट ठीक है, थैंक्स, फॉलो मी वागा क्लेक्शन्स के पीछे आपका मकसद क्या है वागा कलेक्शन्स के एक ही मकसद है फैशन के शौकीन लोगों का शौक पूरा करना वर्दन हमारे पार्टनर्स है और वागा कलेक्शन्स के लिए उन्होंने खास कपड़े बनाए लेकिन वागा कलेक्शिंस में ऐसा क्या है जो कहीं और नहीं है इसका जवाब हमारे खास डिजाइनर आश्टन रागा देंगे थेंक यू अल दे बेस्ट येस गुरी इवनिग वागा कलेक्शिंस में डिजाइन्स की लेटिस इंटरनेशनल रेंज है ये नए जनरेशन के लिए नए स्टाइल स्टेटमेंट है और क्या चाहिए चलिए अज शाम को रंगीन बनाते हैं प्लीज जोई निस फॉर कॉक्टेल्स इंडिनर थेंक्यू तू कहां था? जी जी जॉन बता रहा है अरे जॉन क्या बताएगा? मैं बताता हूँ मुझे अपने दोसको मॉड़ल बनाना था तुमारा बहना लेके बना दिया हाँ ये कह रहा था कि तुम मैं अब भी कहता हूँ अगर ये हांकरे तो तुमारे जैसे सुपर मॉड़ल बना दू मैं याभी मॉडलिंग नहीं करता तो? आजकाल तुम पेपर नहीं पड़ते हूँ एन्यवे आजकाल तुम पेपर नहीं पड़ते हूँ तुम सब्चूटे सब्चूटे अगर रहाना हात मत लगाना जै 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 स्वीट जै जै कुछ बोलना मत क्या का था तुमने एक लड़की के लिए सबसे मुश्किल यह ते करना होता है कि कौन सा मर्द उसे जिंते की बर दोखा नहीं देगा जो मर्द पुरी दुनिया को दोखा दे रहा है वो तुम्हें दोखा नहीं देगा तुम सही हो जै उसने मुझे भी दोखा दिया है उसकी बातों में आकर मैं तुम्हारे साथ खेल रही थी मुझे माफ कर दो अगर तुम्हें इतना समझ के यो तो बस यह कहूंगा अपना खियाल रखना हां साब पौतिलगनगर आगया साब हाँ वही आदिवासी की बस्ती जे न वहां पर किसी से मिलने आए होगा ये गाड़ी से उतर क्यूंने रा उतर गया भाई ये सुन सिर्फ धमकाना हाँ भुर्णा मत नाई भई समझ गया नना हाई जब निगल масс के अरभ इर्फान भाई के पाईसे कब देगा तु गाड़ी कुमों आब अब टो लडरा हासो नगा नहाए नहाए कृका तो लेखी उोड़का ज्योड़के ओचू कोरे आप के अर्यार दू म कोई चल धिया अरे जल दियाओ भिख ज़्यार को डुल जल दियाओ अरे पकार इंगो पकार चलो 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 अरे कुद्दे ताले जली लेगा जली जली कुरुजी कुरुजी ठीक है मैं समझ गई तुम किसी से कुछ कहने मत ठीक है नहीं कहूंगा कुछ हुआ होगा सही है मादवी क्या हुआ मादवी क्या हुआ क्या हुआ अश्रम के प्रिय जनो मादवी यह वक्त रोने का नहीं है तुम जंदू के साथ जाओ मैं यहां पर सबको समाल लोगी जाओ मादवी जाओ पागल हो गई हो तुम मुझे छोड़के जागई हाँ पागल थी जो तुम्हारे साथ दो साल रही हाथ छोड़ो मेरा हाथ छोड़ो यह पहली और आक्री बार तुम मेरे साथ जबरदस्ती कर रहे हो बहुत हो चुका तो मेरे लिए भी बहुत हो चुका तो अच्छा है बात खथम अगर तुमने यहां से बार एक अदम भी रखा तो लोटकर मता ना ठीक है मैं यहां से सिर्फ अपनी चीजे लेके जा रही हूँ तुम्हारा द्याहुआ सब कुछ यही है वैसे भी कुछ दिनों में सब कुछ उत्तर नहीं वाला है तुम जैसे कभी नहीं जीत पाओगे क्योंकि तुम किसी के साथ भी इमानदार नहीं हो खुद के साथ भी नहीं आश्रम में रहोगी या वर्दन के बंगले पर अब तुम्हारे सपने वो पूरे करेगा मेरे सपने की छोड़ो जीजी अपने सपने जीजी से ठीकी सोचो जो आदमी एक घर नहीं बसा पाया वो एक शहर बसाएगा कि अपने रिजी से啦 अपने सßen सब्सक्षार यूजी से हुआ creek बसा यूजी सोचो अपने सकान 실패 का जो आदमी पिर जगड़ा करने आई हो क्या हाँ आपको समझा है जब से जिन्दगी आपको समझा है जब से जिन्दगी जिन्दगी अब जिन्दगी लगने लगी आपकी बाहों में जब से आ गए आपकी बाहों में जब से आ गए ऐसा लगता है कि मंजिल पा गए ऐसा लगता है कि मंजिल पा गए हाँ कई अर्मान दिल में यार उर्जन ये जान लेवा है महाबत ये महाबत ये कई अर्मान दिल में यार उर्जन ये जान लेवा है महाबत ये महाबत ये हाँ आगए हम जिन्दगी में एक ऐसे मोड़ पर जी नहीं सकते महाबत का ये दामन छोड़ कर आपकी इस आशिकी को क्या कहें अपनी इस दिल की लगी का क्या करें अपनी इस की लगी का क्या करें यह जड़े आप शच्ट नहां दो जो हम जा टे पर दोन दो कर दो जो जड़े आप शिह देदिन दो जो जड़ पर दो शो प्रिज़ आप शेड़ मुझें मैं जड़े दो जोंड दो जापता है कल तलक था सुनहरा खाब अपनी जिन्दगी सामने आई हकीकत जिन्दगी की आज ही कल तलक था सुनहरा खाब अपनी जिन्दगी सामने आई हकीकत जिन्दगी की आज ही कैसे लड़ती है अंधेरों से पुजालों के लिए हर खड़ी किसमत से देखो हर किसी की जिन्दगी अब हुआ एहसास सच और जूठ का अब हुआ एहसास सच और जूठ का अपनी मर्जी से जिएंगे जिन्दगी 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 देखिए आप सब लोग मेरी बात मानिये वापस रिशीवन चलिए ये भी कोई सिंदगी है क्या रखा है यहां पर कुछ भी नहीं मिलेगा आप लोगों को इस नरक में और इन मंत्रियों के बातों में ना हैं आप ये कोई घरवर बंद करने ही देने वाले आप लोगों को पर हमें अमारी जमीन वापिस कैसे मिलेगी मैं दलाऊंगा लेकिन मुझे आप सब से भी एक वादा चाहिए जब मैं आप सब लोगों को बलाऊंगा तो आप सब एक साथ मेरे साथ वापस चलेंगे अगर आप सब मेरे साथ हैं तो हाँ बोलियो और हाथ उठाइए आप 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 मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई कितनी बार माफी मागोगे बेटा अब छोड़ो उसको अभी आसरम जाओ वहाँ तुमारी जरूरत है जाओंग अगर लेकिन पहले मुझे इर्फान भाई से मिलना है हां हां मैंने कमिशनर साब से बात किया है वह हो जाएगा थैंक्यू अगर एक्स्क्यूज मी इर्फान भाई DCP देश्मुक्स आपने भेजा है जाओ इर्फान भाई मैं तेरे को बाद में फोन करता है क्या बात है मैं जैदेवर्धन हां DCP देश्मुक का फोन आया था क्या काम है जीजी ने अपसे मेरे नाम पर कितने की बैटिंग की थी जीजी कौन जीजी जीजी गौरफ गुपता वह बिल्डर क्या हो उसे उसने अपके साथ बैटिंग की थी राइट पहले खेलता था काफी दिन से खेला नहीं लेकिन मैं कुछ समझ नहीं रहा हूं क्या बात है मुझे एक बात संजाए एरफान भाई कौरफ गुपता ने मेरे नाम पर आपके साथ दाव लगाया था नहीं अलो जी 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 जै बोल रहा हूं मुझे एरफान भाई को कितना पैसा देना है अरे जै तुम कहा हूं ठीक तो ये एरफान भाई की लोगों से थोड़ी गलती होगी थोड़ी नहीं बहुत और गलती इरफान भाई की लोगों की नहीं थी गल्ती तुम्हारी थी अरे जै ये इर्फान भाई एड़ा है अच्छा तो लो इर्फान भाई सही बात करो ए ये क्या नाटक चल रहा है है इर्फान भाई कैसे हैं अरे इर्फान भाई मैं बस अपने दोस की खीच रहा था खीच लेकिन अपने गल्ले पर खीच मैं यहां धं जाता हूं अलो जै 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 तेंक यू अरे सुनो भाई ये डी सिपी देश्मुक और पूलिस बालों को बीच में क्यों लाते हो कभी वी जरुद पड़े तो ये मेरा नंबर है मुझे डारेक्ट फोन करो मुझे आपके नंबर की जरुद नहीं पड़ेगी ये इलाका तो बहुत अच्छा है पाटे यहां से आश्रम कितना दूर है चालिस किलोमेटर हो गया जाएंगे नहीं अब इन्हें फिर कभी चलेंगे वो गुरुजी का क्या करें तिर से वो पचास साल के लीज मांग रहे है सर मेहरवानी करके उस आश्रम की लीज मत उन्हें सोनगड के बार दूसरी जगह दे दीजिए और ये जगह जीजी को टेवलब करने दीजी ना नहीं वो तो सब ठीक है लेकिन आश्रम को अटांगे कैसे उसमें अटाने के लिए है क्या आट दत शेडे कुछ जोपड़ी है और इस आश्रम के बदले जीजी उन्हें नहीं आश्रम बना के दे देंगे ना सारी सुविदाओं के साथ एक मौडन आश्रम बनाएंगे मैं गैरंटी लेता हूं बस एक बात बताईए ये कर नए अश्रम बनाने को तैयार है तो फिर गुरुजी को तकलीफ क्या है वाट इस प्रॉब्लम वही तो मैं के रहा हूं स सीम साहब सीम साहब इसी में हम सब का फायदा है हम ठीक है मैं देख लेता हूं थैंक्यू बाबा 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 मैं रहें दोवण कही औरू life जवदी हूं प्रह क। बाबा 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 मैं जाता हूँ आप मुझे सुच सकते हैं बाबा मुझसे बहुत बड़ी गर्ती होगी बाबा मुझे बाफ कर दीजे मुझसे बाब मुटर इंस समझ गया अनान तोरा क्या हूता है मतला मुझसे बाबा मुझसे अनान बाबा मुझसे बाब कर दो wrac ons थार होगी अनान चाहर हूँ से चाह Good जीजी ने मेरे जिंदकी पर बात कर दी मैं उसे नहीं चोड़ूँगा मैं उसे नहीं चोड़ूँगा प्रेम जी आपका और हमारा 20 साल का रिष्टा है फिर आपने मेरे बेटे को ऐसे इंसान से क्यों मिलवाया गुरूजी मुझे खुद पता नहीं था कि ये इंसान ऐसा निकलेगा और मैंने तो दूनों की बलाई के लिए मिलवाया था अब क्या हो सकता है गुरूजी सोचता हूं मैं सोचिए आप लोग चांत हो जाइए आप लोग चांत हो जाइए प्लीज चांत हो जाए आप लोग इस नोटिस में यही लिखा है कि सरकार आश्रम की लीज को नहीं बढ़ा रही है अरे परिंतु नेने साहब उनके लॉयर खोटे के साथ मेरी बात हुई है इस जमीन के बदले सोनगड के बाहर एक नया अश्रम बना कर देने की बात कर रहे है अभी आप लोगों को तई करना है हमें आगे क्या करना है शांत नेने साहब नहीं देखिए इन लोगों की बात मानी तो हमारा भी वही हाल होगा जो आदिवासियों का हुआई नेने साहब आप खुदी सोचिए हम इन सब लोगों को लेकर बच्चों को लेकर कहां जाएंगे आखिर उन लोगों से कह दी जिनेने साहब हम लोग आश्रम नहीं छोड़ेंगे हमें जमीन छोड़कर और कहीं भी नहीं जाएंगे और इस साल हम लोग अपने आश्रम का गोल्डन चुबिली सेलेबरेशन ज़रूर मनाएंगे यही मनाएंगे एक अंकूर के अंश को अलग वीडियम में डालने के थोड़े समय बाद ही उस एक से अनेक पौधे बन जाते हैं कुछ समय तक अलग लग रखने के बाद लगवग चार-पांच महीने में यही पौधे जमीन में रोपने लाइक हो जाते हैं और इस साल आश्रम के बच्चे पांच लग पौधे रोपेंगे और इतने बड़े काम को अंजान दे रहे हैं जैदेव वर्धन तो आप ये काम क्यों कर रहे हैं अपने पिताजी की इच्छानुसार और हमारे कलेक्टर साब की इजासत से मैं पूरे सोनगड़े लाके को हरा बरा करना चाहते हूं फिर इस काम में आपको दिक्कत क्या है सिर्फ एक दिक्कत है बिल्डर गौरव गुपता वो यहां की पूरी जमीन हड़पकर यहां पर एक सिटी बनाना चाहता है और इसमें उनका साथ देना है यहां के MLA और मिनिस्टर अमरुत पाटल एक बहुत बड़ा नया घोटाला सामने आया है इसी मुद्दे को लेकर राजविधान सबा में काफी बड़ा हंगामा हुआ है एक मिनट एक मिनट पाटल साब आपका कहना यह है कि रिशिवन में कोई गोटा लई नहीं हुआ तेखिए यह सब इनी लोगों का प्रपोगंडा है आपके हिसाब से तुम हुमभई पे बाड़ी नहीं आई थी सच तो यह है कि आप लोग चाहते हैं कि बाड़ा है ताके आप लोग सेंट्रल गवर्मेंट से जाके राहत मांग सके और अपने घर भर सके प्राकृतिक आपतिक के सामने कोई क्या कर सकता है आप नहीं करेंगे तो और कॉन करेंगा पातिल साब जिस तेजी से आपकी वजह से पेड़ कट रहे हैं अपसे हर साल या तो बाड़ आएगी या अपने अलाके के सबी लोगों को तो आपने मुमभई भेज दिया है लेकि मुंबाइ की लोकल ट्रेन में लोग सफर करते हैं, अब तोलो मोलो और खुद बोलो सेंटर से भीक मांगने के सवाए आपने अपने शेत्र के लिए किया ही किया है बोलिये बोलिये जवाब दीजिये आपका समय अब खतम हो रहा है बोलिये जो पर पती तोड़े जाने की खिलाफ धरना और प्रदर्शन करने वारे लोगों को पुलीस ने गिरफतार किया वहीं बड़े घटनाकरम में तिलक नगर में बसे आदिवासियों ने वापस ओनगर जाने का फैसला किया हमारे रिपोर्टर्स बताते हैं शहर से गाउं लोट रहे आदिवासियों में इतना उत्सा था कि जैसे उन्हें जिंदगी फिर से मिल गई हो इन आदिवासियों की वापसी जैदे वर्धन के कारण हो पाई है सोनगर में आदिवासियों की वापसी को लेकर सरकार की मुश्किली काफी बढ़ गई है और सोनगर में भी जमीन को लेकर तनाफ किसी दी पैदा हो गई है ऐसा पहली बार हो रहा है कि किसी भी शहर के जोपों में बसे लोग अपने गाउं वापस लोटे है आज इस विसफोटक मामले पर चीफ मिनिस्टर ने मीडिया से बात की प्लीज, वन बाई वन सीम साब, आप बताएं कि सोनगर वापस जा रहे हैं आजवासियों के साथ आप क्या करने जा रहे हैं मैं अभी इस वक्त तो कुछ बता नहीं पाऊ जिस समीन पर लाखो पौदे लगाए गए हैं उसे आप मिनिस्टर पार्टिल के दबाव में आकर जीजी बिल्डर को बेच रहे हैं देखिए आप सभी लोगों को मालूम है कि मैं कभी भी किसी के दबाव में आकर कामी नहीं करता क्या सरकार के जाने के डर से रिषीवण अश्रम की लीज नहीं बढाएंगे देखिए रिषीवण Ouchрав्रम का जंकल और पांच लाख से ज्यादा पौदों को नश्ट होने देगे और पचास साल से चल रहे आश्रम की लीज नहीं बढ़ाएंगे देखिए मैं रिश्रीवन आश्रम के गोल्डन जुबली समारों में जा रहा हूँ मैं वहाँ जा कि खुद देखूँगा कि अगर सचमुच वहाँ पांच लाग पौदे लगे हैं तो मैं वही फैसला करूँगा कि मुझे क्या करना चीए आज रिश्रीवन से जुड़े जीजी बिल्दर से पत्रकारों ने बात करनी की कोशिश की पर पत्रकारों के सवालों से जलाकर गौरण गुपता धक्का मुखी पर उतर आए और बत्तमीजी की और जवाब दिये बिना वहां से चले गए जो आद्मी मीडिया के साथ इस तरह पेशा सकता है उसने गरीब आदिवासियों के साथ कैसा व्यवार किया होगा इसका अंदाजर लगाया जा सकता है जिस जीजी सीटी को मैं पाटिल और सीम नहीं पूरा करपाए उसे तुम पूरा करोगे इस पचास करोड के पीछे कौन है प्रेम जी भाई ये जानकर तुम क्या करोगे और सीम को तुम कितना जानते हो मेरी सुनो पॉलिटिक्स में कोई किसी कर नहीं होता और जो सीम ये कहता है कि वो सारा मुद्दा वहाँ पर जाकर ताई कर लेगा उसने पहले से कुछ न कुछ ताई कर लिया है इस तूटियो ये मारत में तुमें सोने की इटकां से नजर आ गई तुम दंदय की बात कर रहो या पॉलिटिक्स की अगर तुम ये समझ ही गए हो तुम मेरे ओफर का क्या कहते हो पचास करोड लो और वो सारी की सारी जमीन और उस पर खड़ी हुई मशीनरी सब कुछ मेरा वरना बरबाद हो जाओगे इस पचास करोड का ओफर अपने पास रखिये प्रेम जी भाई समीन और मशीनरी तो क्या पचास करोड में मैं आपको जीजी सिटी की धूल भी नहीं बेचूँगा अगर सीएम रुशी वन जा रहा है तो हम भी जाएंगे है? इसी जगा पर हम खड़े थे जब तुमने कहा था कि एक साल रुख जाओ अब एक साल होने को आया अब क्या कहते हो तब कि स्थिती अलग थी यह आज की स्थिती अलग है मतलब स्थिती के हिसाब से आपकी जुबान बदलती है जीजी नुकसन तो मेरा भी हुआ ना वो जब प्रॉफिट होगा सारा नुकसान तो मेरा है आपको याद दिला दूँ कि सारा पैसा मेरा लगा हुआ है जीजी यह पाटिल अभी तक जिन्दा है कुछ करते हैं कुछ करते हैं हजारों की तादाद में लोग यहाँ पहुच चुके हैं और यह फंक्शन बस चुरू होने ही वाला है सीएम तो आ रहे हैं पर इस वक्त मंच पर उध्योग पती होमी वाडिया स्वागत कर रहे हैं हाई कोर्ट के जस्टिस माननीय जाविद एहमेदी सहब का हाई कोर्ट के जस्टिस माननीय जाविद आ रहे हैं हाई कोर्ट के जस्टिस माननीय जाविद आ रहे हैं हाई कोर्ट के जस्टिस माननीय जाविद आ रहे हैं संग संग बाहार के उपवन रहेंगे तो जीवन रहेगा ये चक्र जीवन का चलता रहेगा हूपवन रहेंगे तो जीवन रहेगा ये चक्र जीवन का चलता रहेगा इन पेड़ पोधों से मिलती है सांसे इनकी इन शाखे है जीवन की रहें वक्त पे बदलते वक्त पे बदलते इनसी मोसम संसार के आज खुशी नाच उठी देखो संसं बाहर के पश्ट करे बन को जो तुश्मन समाज का पल्की ना सुचे वो तो सोचे बस खाज का हरे भरे धरते पे चलत रंग प्यार के आज खुशी नाच उठी देखो संसं बाहर के आज खुशी नाच उठी देखो संसं बाहर के देखो जाए की स्वING नाच उपर जाके सौंबरस्त पिना संजा तिरी ता है जे territ disrespectful लुटा हाँ वुणव enhancement प्टोर जलोटे कि जिलो जलोटे कि जलोटे मैं जलोटे जयादी जया देव! जयादेव! जयादेव बगलो! बगलो! चोलो नहीं!! बच्छे नहीं करिए चॉहिंदेव! जयादो.. जयादो पादो.. जयादो.. कि लुग से लिए खाए? कि ये खिंग अंग अए ख एक शम्राइब कि अबाराव सबस्तरा अए मैं गार देख तो आश्रम के आयरुवेदिक फैक्ट्री में आग लग गई है हर तरफ अफरा सफरी मची है और गौर करने की बात ये है कि मुख्य मंत्री साब अभी तक नहीं पहुचे है पुलीच पुल क्या उस पार किशी को नहीं जाने देना बच्चों तेस्क नजिका कर बच गए आप शान्स रहिए शान्स पूलीच वपन जान्स पार जान्स बच्चों में आ जए अफरे शान्स पूलीच पटा जान्स पार जालीच वादाव पार जान्स पकड़े इस रावर को आग प्रदे के जा रही है पर देखने की बात ये है कि जो टंकियां पौधों को पानी देने के लिए लगाई गई थी वही पानी आज इन पौधों को जलने से बचा पाता है या नहीं ये आग आश्रम में लगे लाखों पौधों को जला कर मिटाने के लिए लगाई गई है ताकि जब CM यहाँ पर आए तो पौधो का नाम और निशान तक ना रहे क्योंकि CM साब पौधो के अधार पर ही आश्रम किलीज बढ़ाने का फैसला करने वाले हैं अच्छी खबर यह है कि आग बुच चुकी है और अभी-अभी मुख्य मेंत्री भी यहाँ पहुच चुके है कई साग के बीशे दुवरा हाथ तो नहीं है क्या आपको हर आग के पीछे मेरा यहाँ दिखाए देता है यह पूरी घटना जस्टिस जाविद एहमेदी के सामने घटी है इस मामले का मुख्य गवा बचा लिया गया है और उसने अपना बयान भी दे दिया है अभी उसे जैदेवर्दन मंच की ओर ले जा रहे है सरा जो भी कुछ हुआ आपने खुद देखा है इन लोगों ने पूरे आश्रम के साथ साथ पांच लाग पौदों को जलाने ही कोशिश की सर और इस आदमी को जलती है आग के अंदर भेग दिया मैं आपसे सिर्फ एक ही बात कहता हूं सर प्लीज कुछ कीजे सर आप सभी लोग सुन लीजिये जो यहां मवजूद है मैं जस्टिस जावेद अहमदी इस गंभीर अपराधिक घटना का खुद गवा हूँ और इस मामले की गंभीरता को समझते हुए मैं इस बात का आदेश देता हूँ कि इस घटना को अलजाम देने वाले मिनिस्टर अमरित पाटिल और बिल्डर गवरोगुपता को और उनका साथ देने वाले लोगों को जिन्हें घटना स्थल पर पकड़ा गया है तुरंद गिरफतार किया जाए और मुकदमा चलने तक उन्हें पुलिस हिरासत में रखा जाए मैं पुलिस को तत्काल कारवाई करने का आदेश देता हूँ जिन्दगी में पहली बार देख रहा हूँ कि एक जेस्टिस ने मौके पर इस प्रकार का आदेश दिया है सीम साब कुछ किजिए हमारे तुमारे विष्ट्य हुआ था दो साल तक तुमारे को यह मांगने होगी लेकिन आप मुझे बचा सकते हैं कैसे कैसे मतलब जस्टा के आदेश से खिलाब जाकर मैं तुमारे को यह मदद में कर सकता वैसे भी तुम हमेशा सिर्फ सरकार किराने के बात करते हो अब किराओ सीम साब मैं इसी मुद्देप पर इलेक्शन अनौन्स करता हूँ मैंने कहा था जितना पचा सकते हो उतना ही खाओ तेफिया सीम साब अब जाओ जी जी मैंने कहा था ना पॉलिटिक्स में कोई किसी का नहीं होता है मेरी ओफर मानो और इस डील को सेडल कर दो इस पेपर पर साइन करो कल तक तक तुमारे अकाउन में 50 करोड का डिमांट राफ जमा हो जाएगा इस जमीन को हमें बेज दो शायद कल जी जी सीटी खड़ा हो जाए वरना सब कुछ हार जाओगा, सब कुछ इतने साल मैंने तुम पर वरोसा किया इसलिए तुमारी कंपनी में इंवेस्ट किया एक बार तुम मुझ पर वरोसा करो शायद तुम इस केस से भी छुट जाओगा शडियंत्र था ये, शडियंत्र जिसमें आश्रम के ही एक करमचारी को मदिरा पिला करके उसे इस अगनी कांट के लिए दोशी ठेराने का परत्म किया गया किन्तु वेस्ट सकुशल है, हम भी लड़े और अब अकॉर्डिंग टु लो इस जगनी कांट के समस्त अपरा दी छे माह तक, छे माहिने के लिए नॉन बेलेबल वारंट के साथ गैर जमानती वारंट के साथ अंदर रहेंगे आवशकता पड़ी तो हम स्वेम लड़ेंगे ये केस बजन लाल, M.A.L.L.B. वैसे ये जानना नहीं चाओगे कि इसके पीछे कौन है प्रेम जी, जी जी हमेशा ब्लाइंड के लाएं मुझे पता है क्या दाव के लाएको तो मिनार तुम ही से सीखाए, पीजा के चुके मिनार ये दाव तुम जीते हो पचास करोड़ भी अपने खाते में रखना अगले दाव ताव मैंने दाव खेलना छोड़ दिया चीज़ शायद तुम नहीं समझोगे लेकिन हार कर भी तुम ही ये दाव जीते हो क्योंकि आप ये जमीन उन्हीं को मिलेगे जिनका इस पर पूरा हक है आज तुम्हें सब कुछ बोलने का भी हक है लेकिन फिर भी बोलता हूं ना तुम्हें बिटवाना मेरा मकसद था और ना ये आग मेरे ख्याने से लगाई गई है तुमने दोस्ती सिर्फ फाइदे के लिए की थी चीशी और फाइदे के लिए की गई दोस्ती सिर्फ गाटा देती अगर सिर्फ दोस्ती के लिए हाथ बढ़ा होगे तो यहाथ हमेशा आगे रहे अब यहां के लोग इंतजार कर रहे हैं मुख्य मंत्री के फैसले का क्योंकि आश्रम के हजारों बच्चों का भविश्य अब उन्हीं के हाथों में है आश्रम के सारी घटनाओं के लिए मुझे बहुत दुख है और इसके लिए मैं सरकार को जिम्मेदार मानता हूँ ससे माफी चाहता है जो काम सरकार को करना चाहिए था वो दिम्मेबारी गुरुजी ने बखुवी निवाई है हमें गर्व है हमें गर्व है कि ऐसा इनसान ऐसा आश्रम हमारे राज्य में इसलिए मैं इस आश्रम की लीज से पचास नहीं, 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 पचास नहीं, बल्कि निन्नया नुवे साल तक बढ़ा रहा हूं। मैंने क्या किया? पकड़ना था उन्हें पकलो ना? मैंने क्या किया? सु your आप से उन्हें वह्त आप उन्ह था बहत वहादिए, नहीं ना? fotos से घुक्ता से नहीं, शुद्ध़ मैंने मैं अब टेन को साना है मानव की हर सांस तू है, पल-पल की इकवास तू है, सब दूर है पास तू है, जगधूप है चाहूं तू है हम पहचाने कैसे तेरा बार तेरा शिखी, बाबा, बाबा, मुझे बाप करती है बाबा, मुझे से करते हो गए पाप बाबा, बाबा, आज मैंने देखा है कि तुम, तुम, तुम सब कुछ समझ के हो, अम मैं जान गया हूं कि तुम, तुम सब कुछ समाल सकते हो, बाबा, हमें, हमें पेपर्स मिल गए जमीन के बाबा, आपका सपना मैं पूरा करूंगा बाबा, बेटा, हर किसी का एक सपना होता है, पर जो अपने सपने दूसरों के आंसों से पूरे करते हैं, उनके सपने भी आंसों बन जाते हैं, सपने उनी के सच होते हैं, जो अपनी भलाई के साथ, दूसरों का भी भला चाहें, मादवी, जसे प्राइब को भंग। झाल झाल